Hello friends, UPPSC RO ARO की इस टेस्ट सीरीज में आज कवर करते हैं आपके सामने टेस्ट नंबर बारह को। ग्यारह इससे पहले हो चुके हैं और आज इसका ये बारहवां है। तो देर ना करते हुए अब मैं क्लास को स्टार्ट करने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर किसी ने नहीं किया है तो मेरे साथ एंड तक देखो। इसमें जीएस के क्वेश्चन है आप सभी के सामने। देखो इसमें पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा केस भारतीय कम्युनिस्टों से जुड़ा हुआ नहीं था, यानी कम्युनिस्ट पार्टी जो थी उससे कौन सा केस इन चारों में से जुड़ा हुआ नहीं था। देखो इसमें पहला केस है आपके सामने मेरठ षड्यंत्र केस, दूसरा इसमें लाहौर षड्यंत्र केस, तीसरा इसमें कानपुर षड्यंत्र केस और चौथा दिया हुआ है पेशावर षड्यंत्र केस। तो क्वेश्चन में पूछा है कि कम्युनिस्ट पार्टी से कौन सा केस जुड़ा हुआ नहीं था, आपको बताना है। आपको बता दूं, देखो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, जो लाहौर षड्यंत्र केस था इस कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं था, क्योंकि इसके बारे में आपने पढ़ा होगा, ये फेमस केस है। इसी के तहत इसी को मद्देनज़र रखते हुए या इसी को आधार मान करके इस केस का जो नतीजा दिया गया था उसमें भगत सिंह को फांसी सुनाई गई थी। इसी लाहौर षड्यंत्र केस के तहत ही भगत सिंह को फांसी हुई थी। और ये जो षड्यंत्र हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, जिसमें भगत सिंह ने सैंडर्स की हत्या करती थी। और देखो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि भगत सिंह की हत्या जो हुई थी क्या असेंबली में बम बम फेंकने की वजह से हुई थी या लाहौर षड्यंत्र की वजह से? तो याद रखना असेंबली की वजह से नहीं हुई थी, उसे फांसी हुई थी। ये लाहौर षड्यंत्र जो हुआ था, इसके साथ साथ सुखदेव और राजगुरु को भी फांसी दी गई थी। और ये फांसी आपको पता होगा इकतीस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को दी गई थी, इकतीस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। और भगत सिंह के साथ सुखदेव और राजगुरु को भी फांसी दी गई थी। और बाकी ये जो तीनों ऑप्शन है, मेरठ षड्यंत्र केस, मेरठ षड्यंत्र केस के बारे में बता दूं, ये हुआ था उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और काफ़ी ये विवादती विवाद विवादती ऐसे समझ सकते हो कि विवादास्पद अदालती मामला था ये। ये भी उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। इसके बाद ये कानपुर षड्यंत्र केस है, ये उन्नीस सौ बाईस तेईस में हुआ था, ये भी पता होगा, नहीं सॉरी उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था। और जो ये पेशावर षड्यंत्र केस है ये हुआ था बाईस तेईस में, उन्नीस सौ बाईस तेईस में। याद रखना कम्युनिस्ट पार्टी से ये लाहौर षड्यंत्र केस जो है ये संबंधित नहीं था। इसके इसके अलावा एक और मुजफ्फर षड्यंत्र केस हुआ था, वो कब हुआ था मुजफ्फर षड्यंत्र केस, याद रखना उसके बारे में बता देता हूँ, वो हुआ था उन्नीस सौ आठ में, उन्नीस सौ आठ में हुआ था मुजफ्फर षड्यंत्र केस। और ये जो घटना हुई थी लाहौर षड्यंत्र केस की, इसके बारे में डेट भी पूछी जा सकती है, तो कब हुई थी जब सैंडर्स की हत्या की थी, तो सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को की गई थी भगत सिंह के द्वारा, सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को। और ये केस चालू हुआ था इसका उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। और फिर उन्नीस सौ तीस में इसका फैसला सुनाया गया था कि दोषी करार देते हुए भगत सिंह को, और तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस फिर उन्हें फांसी दी गई थी, ठीक है। देखो तो अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं इसमें कि नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखित पुस्तक नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था।
देखो नील दर्पण पुस्तक है सेकंड क्वेश्चन में ये पूछा है कि इसका अंग्रेजी अनुवाद किसके द्वारा किया गया था। नील दर्पण का अंग्रेजी अनुवाद क्या माइकल मधुसूदन दत्त के द्वारा, ऑप्शन बी है गिरीश चंद्र घोष के द्वारा, सी है रविंद्र, रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, या डी राजेंद्र सिंह सीएम के, सीएम के द्वारा। नील कृषकों की दुर्दशा पर यह लिखित पुस्तक थी। जो नील की खेती करते थे कृषक, उनकी दुर्दशा पर यह पुस्तक थी नील दर्पण। इसका अंग्रेजी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? देखो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, नील दर्पण का अंग्रेजी अनुवाद किया गया था माइकल मधुसूदन के द्वारा। और यह भी पता होगा आपको कि दीनबंधु मित्र के द्वारा लिखी गई थी ये नील दर्पण जो है किसके द्वारा लिखी गई थी? नील दर्पण लिखी गई थी दीनबंधु मित्र के द्वारा और इसका अंग्रेजी अनुवाद किया था माइकल मधुसूदन दत्त ने। ठीक है, माइकल मधुसूदन दत्त ने किया था और नील कृषकों की दुर्दशा पर यह आधारित थी। आगे देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इसमें वर्ष 1974 में रेगुलेटिंग एक्ट के तहत एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी और इसमें एक मुख्य न्यायाधीश के अलावा कितने न्यायाधीश थे? देखो अच्छा क्वेश्चन है, पता होगा। जो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आया था तिहत्तर चौहत्तर का, उसके, आ, उसके तहत एक मुख्य यानी सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी, तो उसमें एक मुख्य न्यायाधीश था। उसके अलावा ये पूछा है कि अन्य न्यायाधीश कितने थे। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ये सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सत्रह सौ चौहत्तर में। सॉरी मैं उन्नीस सौ बोल गया हूँ तो उसे सही कर लेना, सत्रह सौ चौहत्तर में। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, तीन अन्य न्यायाधीश थे, एक मुख्य न्यायाधीश था, इस वजह से कुल चार, चार न्यायाधीश थे जो ये सत्रह सौ चौहत्तर में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। और उस टाइम जो गवर्न, गवर्नर था वो गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग्स था, आपको पता होगा उसने अपनी शक्तियों का काफ़ी नाजायज़ फ़ायदा उठाया था। उसी वजह से कुशासन के आरोप लगा करके नंद नंद कुमार को दोषी करार देते हुए फांसी की सज़ा दिलवा दी थी। यानी ऐसे कह सकते हो इसने वॉरेन हेस्टिंग्स ने जो इस यानी इसका जो न्यायालय का जो प्रधान न्याय मुख्य न्यायाधीश था एलिजा एम्पे, उससे दोस्ती कर ली थी, यानी उससे दोस्ती कर ली थी उसने, तो किसी को भी उल्टे सीधे आरोप में फंसा करके न्यायालय भेज देता था, था और उसे फिर अपनी मर्जी से सज़ा दिलवा देता था। आगे देखो क्वेश्चन नंबर चार है, मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन में बैरकपुर में अपने अधिकारी की गोली मारकर हत्या कर दी थी। बैरकपुर भारत के किस राज्य में स्थित है? मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन में बैरकपुर में अपने अधिकारी की गोली मारकर हत्या कर दी थी और बैरकपुर भारत के किस राज्य में स्थित है?
तो देखो बैरकपुर जो है ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में। और मंगल पांडे के द्वारा अपने अधिकारी की गोली मार करके हत्या कर दी थी। और ये भी पूछा जा सकता है कि जो मंगल पांडे थे वो कौन सी इन्फेंट्री के थे, तो याद रखना ये चौंतीसवीं नेटिव, चौंतीसवीं, चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री के एक सिपाही थे। किसके? चौंतीसवीं के। ये क्वेश्चन अच्छा है, ये पूछा जा सकता है। देखो इसके बारे में जो ये घटना हुई थी इसके बारे में आपको पता होगा, जो कारतूस थे यानी जो राइफल में कारतूस यूज किए जाते थे उसमें सुअर गाय की चर्बी हुआ करती थी उस टाइम, ठीक है। तो वो जो अंग्रेज थे उसको यूज करने के लिए यानी प्रेशर बना रहे थे इस पर मंगल पांडे पर। और एक लेफ्टिनेंट था उसका नाम था बाघ, उसने इस पर प्रेशर बनाया कि इसे मुंह से खोलो और उसका यूज करो, तो इसने मंगल पांडे ने मना कर दिया और ज़्यादा जिद की तो उसे फिर उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को, कब? उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे ने गोली मार दी थी और उसकी हत्या कर दी थी। फिर इसी के, इसी घटना यानी इसकी हत्या के जुल्म में इसे दोषी करार देते हुए फिर आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को, आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी थी इसको मंगल पांडे को, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है ये। आगे देखते हैं अब, किसी भारतीय द्वारा प्रकाशित अंग्रेजी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा था? किसी भारतीय द्वारा, देखो ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, ज, आ, मुझे लगता है इससे आपको कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। देखो आपने पढ़ा होगा कि भारत का सबसे पहले समाचार पत्र जो प्रकाशित हुआ था तो वो तो बंगाल गजट था, लेकिन वो अंग्रेज के द्वारा किया गया था, वो सत्रह सौ अस्सी में किया गया था। कब? सत्रह सौ अस्सी में जेम्स अगस्टस हिक्की के द्वारा किया गया था। लेकिन ये भी बंगाल गजट ही है जो भारतीय के द्वारा प्रकाशित किया गया था, ये भी अंग्रेजी भाषा का है, लेकिन ये दूसरा है। और वो जो सत्रह सौ अस्सी में किया गया था हिक्की के द्वारा, जेम्स अगस्टस हिक्की के द्वारा सत्रह सौ अस्सी में, वो अंग्रेज के द्वारा किया गया, वो भी अंग्रेजी भाषा का था। लेकिन इसमें पूछा है कि भारतीय द्वारा अंग्रेजी भाषा का पहला समाचार पत्र, तो ये भी बंगाल गजट है, इसका नाम भी बंगाल गजट है और उसका भी था, लेकिन ये किया गया था अठारह सौ सोलह में, और ये अठारह सौ सोलह में अंग्रेजी भाषा का भारतीय के द्वारा किया गया था और इसका प्रकाशन किया गया किया था गंगाधर भट्टाचार्य ने। किसने? गंगाधर भट्टाचार्य ने अठारह सौ सोलह में बंगाल गजट का प्रकाशन किया था अंग्रेजी भाषा का प्रथम भारतीय द्वारा, और अगस्टस हिक्की के द्वारा सत्रह सौ अस्सी में किया गया था इसका प्रकाशन। इसके बाद ये भी पूछा जा सकता है कि हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? हिंदी का हिंदी का प्रथम समाचार पत्र जो था उसके बारे में बता दूं, वो था उदंड मार्तंड। क्या लिख देता हूं, उदंड मार्तंड।
ठीक है, ये हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र था और इसको प्रकाशित किया था जुगल किशोर ने। किसने? जुगल किशोर ने। याद रखना, देखो पहला समाचार पत्र 1780 में अंग्रेजी भाषा का जेम्स अगस्टस हिक्की के द्वारा बंगाल गजट। प्रथम समाचार पत्र भारतीय द्वारा अंग्रेजी भाषा का 1816 में, वो भी बंगाल गजट, किसके द्वारा? गंगाधर भट्टाचार्य के द्वारा। प्रथम हिंदी समाचार पत्र जुगल किशोर के द्वारा कौन सा? उदंड मार्तंड। ठीक है, काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट मैंने ये बताया आपके सामने, इन्हें रट लेना अच्छे से। अब देखो आपके सामने क्वेश्चन नंबर छः, मई जून 2023 में संपन्न फ्रेंच ओपन 2023 के पुरुष एकल खिताब का विजेता कौन है? मई में फ्रेंच ओपन 2023 का पुरुष विजेता, फ्रेंच ओपन का विजेता बताओ। क्वेश्चन नंबर छः का आंसर बताओ। तो याद रखना इसका सही जवाब है नोवाक जोकोविच, सर्बिया के खिलाड़ी हैं, विश्व के नंबर एक खिलाड़ी भी हैं ये, और सबसे ज़्यादा इनके नाम है रिकॉर्ड ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने का। कुल इन्होंने 24 ग्रैंड स्लैम खिताब जीत लिए हैं अब तक, ठीक है, और 22 जीते हैं राफेल नडाल ने, 21 जीते हैं रो, रो, 20 जीते हैं शायद शायद रोजर फेडरर ने, स्विट्जरलैंड के हैं और वो स्पेन के हैं राफेल नडाल। ठीक है, याद रखना फ्रेंच ओपन 2023 का खिताब जीता है किसने? नोवाक जोको जोकोविच जोकोविच ने। और महिलाओं में भी पूछा जा सकता है कि फ्रेंच ओपन महिला विजेता कौन है, तो याद रखना पोलैंड की खिलाड़ी हैं, ये भी नंबर एक खिलाड़ी हैं, और ईगा स्वेटेक खिलाड़ी हैं ये, इनका नाम है ईगा स्वेटेक। ठीक है, अब देखो आगे क्वेश्चन देखते हैं। जून 2023 में जारी जारी ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत की कौन सी रैंकिंग है? पीस इंडेक्स में और खुशहाली में भी यही रैंकिंग है, याद रखना। बताओ खुशहाली में और पीस इंडेक्स में, तो ये रैंकिंग है भारत की एक सौ छब्बीसवीं। कौन सी? एक सौ छब्बीसवीं रैंकिंग प्राप्त की है भारत ने 2023 में ग्लोबल पीस इंडेक्स में, एक सौ छब्बीसवीं। कुल इसमें एक सौ तिरसठ देशों दे, आ, कुल इसमें कितने देश शामिल हैं? एक सौ तिरसठ देशों की रैंकिंग जारी की गई है। और देखो इससे एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ग्लोबल पीस इंडेक्स को जारी किसके द्वारा किया जाता है, तो याद रखना ये जारी किया जाता है institute for economics and peace के द्वारा, यानी शॉर्ट में इसे आईईपी भी बोल सकते हो, आईईपी यानी institute for economics and peace के द्वारा ग्लोबल पीस इंडेक्स जारी किया जाता है। और इसमें कुल एक सौ तिरसठ तिरसठ देशों को, यानी तिरसठ देशों की गणना की जाती है इसमें, और institute for economics and peace के द्वारा जारी किया जाता है। और पहले स्थान पर भी पूछा जा सकता है इसमें, पहले स्थान पर है आइसलैंड, दूसरे स्थान पर है डेनमार्क, और तीसरे स्थान पर क्या है? तीसरे स्थान पर है आयरलैंड। आइसलैंड, डेनमार्क और आयरलैंड, ये तीनों याद कर लेना। अंतिम स्थान भी पूछा जा सकता है, वो भी बता दूं आपको। पीस इंडेक्स में अंतिम स्थान है अफगानिस्तान का, और अफगानिस्तान का एक सौ तिरसठवां और बासठवां है यमन का, और सीरिया इसमें एक सौ साठवें स्थान पर है।
एक सौ इकसठवें पे, ठीक है, भारत 126 में। क्वेश्चन नंबर आठ है अब आपके सामने, बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? बत्तीसवां बताओ, बत्तीसवां किसे दिया गया है बिहारी पुरस्कार? मधु कांकरिया, ओम प्रकाश मिश्र, डॉक्टर माधव हाड़ा, खालिद जावेद को। बताओ किसको दिया गया है बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार? नवंबर में दिया गया 2023 में। और ये दिया जाता है बिहारी पुरस्कार, बता दूं किसके द्वारा? के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। किसके? के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। और तो बता दूं इसका सही जवाब है डॉक्टर माधव हाड़ा को दिया गया है बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार। आगे देखो, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसे करने की कोशिश करो। चलो कर देता हूँ, वैसे तो जीएससी देखता हूँ मैं क्लास में कि देखो अब इसमें अलग-अलग चिन्ह जो हैं उसके अलग-अलग अर्थ हैं। देखो सबसे पहले लिखो चौबीस, अब प्लस का अर्थ देखो इसमें क्या दिया हुआ है, प्लस का अर्थ भाग दिया है, यानी इसे बटे में लिख दो छः को। और भाग का अर्थ क्या दिया हुआ है, भाग का अर्थ माइनस है शायद, चलो माइनस लगाते हैं, माइनस टू। और माइनस का अर्थ क्या है, माइनस का है गुणा नौ, और गुणा का अर्थ क्या है प्लस चार, ठीक है। छः से चार बार चौबीस में दोगे तो चार बार जाएगा माइनस। अब इसको करो, सबसे पहले भाग को करते हैं फिर गुणा को करते हैं। नौ दूने अठारह प्लस चार, अठारह में से आ, चलो माइनस में आएगा ये आंसर, आठ माइनस दस आंसर आएगा इसका क्वेश्चन नंबर नौ का। प्लस के आठ और माइनस के अठारह तो बचे कितने, माइनस के दस। क्वेश्चन नंबर एक नौ नाइन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए माइनस दस। देखो ये भी इसी तरह का है, इसे आप कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। इसी तरह से करके आप इसका आंसर बताना कमेंट बॉक्स में क्या आएगा। आगे देखो इसमें क्या पूछा है, त्रिभुजों की संख्या पूछा है। देखो करने की कोशिश करते हैं, एक त्रिभुज ये, एक ये दो, एक ये तीन और एक ये बीच में चार, और कोई बन रहा है क्या? देखो चार ही हैं तो इसमें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर हो जाएगा सी, त्रिभुजों की संख्या चार। किसने स्वामी विवेकानंद को किसने स्वामी विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कहा था? स्वामी विवेकानंद के बारे में कितना पढ़ा है आपने, बताओ, दिमाग लगाओ, किसने कहा था आध्यात्मिक पिता स्वामी विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आधुनिक पिता?
देखो मैं आपसे स्वामी विवेकानंद के बारे में जितना बताऊं उतना ही कम है, कम है, क्योंकि देखो मात्र तैंतीस वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया था। तैंतीस नहीं उनतालीस वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया था, यानी इतनी छोटी सी आयु में, लेकिन ये इतना नाम कमा गए कि आज ये पूजे जाते हैं, ये समझ लो। देखो इनका जन्म हुआ था बारह जनवरी अठारह सौ तिरसठ को हुआ था। कब हुआ था? बारह जनवरी अठारह सौ तिरसठ को कलकत्ता में हुआ था। और इनके बचपन का नाम जो था वो नरेंद्र नाथ था। और अठारह सौ अस्सी में इनकी मुलाकात रामकृष्ण परमहंस से हुई थी और उन्हीं को अपना गुरु बना लिया था। फिर आगे चल करके इन्होंने अठारह सौ सतानवे में, कब? अठारह सौ सतानवे में, अठारह सौ सतानवे में एक मई अठारह सौ सत्तानवे को कलकत्ता में इनके द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी। यानी रामकृष्ण मिशन की स्थापना इनके द्वारा कलकत्ता में की गई अठारह सौ सतानवे में। फिर आगे चल के इसका मुख्यालय इन्होंने बेंगलुरु में बना दिया था, ठीक है, याद रखना। और अठारह सौ अस्सी में ये परमहंस से मिले थे और तिरसठ में इनका जन्म हुआ, ठीक है। और एक राजा थे खेत खे, खेतड़ी रियासत के राजा थे, उनका नाम था अजीत सिंह, अजीत राज सिंह था उनका नाम। उनके कहने पर इन्होंने अपना नाम परिवर्तित किया था, नरेंद्र नाथ से स्वामी विवेकानंद बने थे ये। और एक विश्व प्रसिद्ध शिकागो में एक धर्म सम्मेलन हुआ था और उसमें इन्होंने विश्व प्रसिद्ध भाषण दिया था। उन्नीस कब दिया था ये भी पूछा जा सकता है, उन्नीस सितंबर अठारह सौ तिरानवे को इनके द्वारा वो भाषण दिया गया था। और उस भाषण में ये भी पॉइंट है कि किस पर जोर दिया गया था इनके द्वारा, तो याद रखना सभी धर्म की एकता पर, यानी जितने भी धर्म है ना सभी धर्मों की एकता पर जोर दिया गया था। और काफ़ी प्रसिद्ध भाषण है वो, उसके लिए ये काफ़ी विख्यात हैं। यानी अमेरिका गए थे ये तब और तकरीबन तीन चार वर्ष रहे थे वहाँ। और इनके द्वारा आगे चल करके फिर अठारह सौ छियानवे में न्यूयॉर्क में ही इन्होंने वेदांत सोसाइटी की भी स्थापना की थी और के, कैलिफोर्निया अमेरिका का ही शहर है, उसमें शांति आश्रम की भी स्थापना की थी। और मात्र इनकी उन्नीस सौ दो में, उन्नीस सौ दो में उनतालीस वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई थी। कहाँ पर? कलकत्ता में। याद रखना इम्पोर्टेंट है ये, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा अगर इनके बारे में पढ़ोगे तो अच्छे से, ठीक है। अब देखो इसमें क्या पूछा है कि स्वामी विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता किसने कहा था? स्वामी विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का पिता किसके द्वारा कहा गया था? देखो एक सेकंड मिटा देता हूँ पहले। क्वेश्चन नंबर कौन सा है? क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर, आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का पिता किसके द्वारा कहा गया था? तो याद रखना इन्हें राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कहा था सुभाष चंद्र बोस ने। किसने? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था इन्हें, ठीक है, याद रखना इसके बारे में। अब देखो इसमें सूफी संप्रदाय और उसके संस्थापकों का मिलान करना है आपको। एक साइड में दिया हुआ है सूफी संप्रदाय का नाम और एक साइड में उसके संस्थापक का नाम। जैसे देखो कादरी संप्रदाय, फिरदौसी संप्रदाय, नक्शबंदी संप्रदाय, चिश्ती संप्रदाय। तो ये मिलान करना है कि अलग-अलग इनके संस्थापक कौन-कौन हुए हैं। कादरी संप्रदाय, संप्रदाय का संस्थापक कौन हुआ है बताओ?
क्या पूछा है इसमें? सुमेलित नहीं है ये पूछा है, तो क्योंकि मैं तो कंफ्यूज हो गया ना। कादरी संप्रदाय का तो बिल्कुल मिलान ठीक है ना उसी हिसाब से, फिरदौसी संप्रदाय का भी बिल्कुल ठीक है, बदर बदरुद्दीन ही है। और नक्शबंदी संप्रदाय ये भी ठीक है, ख्वाजा बाकी बिल्लाह के द्वारा ही ये संपादित किया गया था। फिर इसमें पूछा है चिश्ती संप्रदाय, चिश्ती संप्रदाय, चिश्ती संप्रदाय ये गलत है क्योंकि निजामुद्दीन औलिया नहीं थे, वो मोइनुद्दीन चिश्ती थे। मोइन ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा चिश्ती संप्रदाय की स्थापना की गई थी। और ये भी पूछा जा सकता है आपसे कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है, बताओ। फेमस दरगाह है वो, याद रखना, राजस्थान के अजमेर में है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह। और निजामुद्दीन औलिया के बारे में भी पूछा जा सकता है। निजामुद्दीन औलिया जो हैं चिश्ती संप्रदाय के ही संत रहे हैं और इन्हें महबूब ए इलाही की संज्ञा दी जाती है, यानी निजामुद्दीन औलिया को ही कहा जाता है महबूब ए इलाही। क्या महबूब ए इलाही कहा जाता है निजामुद्दीन औलिया को। और देखो बताना चाहूँ तो मैं निजामुद्दीन औलिया के बारे में भी काफ़ी बता दूँ, लेकिन प्रैक्टिस सेट काफ़ी लंबा हो जाता है। इतना शॉर्ट में बता देता हूँ कि जब ये निजामुद्दीन औलिया भारत में आए थे या थे तो उस टाइम तुगलक वंश चला करता था भारत में, और शासक कौन था? जलालुद्दीन, जलालुद्दीन तुगलक था, यानी जलालुद्दीन फिरोज तुगलक कह सकते हो, या जलालुद्दीन नहीं सॉरी गयासुद्दीन तुगलक था। कौन? गयासुद्दीन तुगलक, जो तुगलक वंश का संस्थापक था, और इन्हीं की वजह से उसकी मृत्यु हुई थी। जैसे लकड़ी का महल जो बनाया गया था ना, जैसे बंगाल में विद्रोह कर दिया था, एक इक्तेदार था वहाँ का बगारा खान, उसको शांत करने ये गया था बंगाल, तो उससे पीछे इसने गयासुद्दीन तुगलक ने जोना खां को वहाँ का सुल्तान बना दिया था। उस वजह से वो चिढ़ गए थे, यानी दुश्मनी तो वैसे ही चल रही थी इनकी स्टार्टिंग में, क्योंकि ना तो उसको गयासुद्दीन तुगलक तुगलक को ये निजाम निजामुद्दीन औलिया पसंद थे, ना निजामुद्दीन औलिया को गयासुद्दीन तुगलक पसंद थे, ठीक है, उसी वजह से। और पीछे भविष्यवाणी करा दी कि जौन खां को बना दो, और वो तो मारा गया वहाँ पर, उस वजह से फिर वो आया लकड़ी का और उसके स्वागत में लकड़ी का महल बनवा दिया, और जैसे ही वो महल में घुसा तो उसमें आग लगवा दी और उसी में मृत्यु करवा दी, यानी मर हत्या करवा दी उसकी, ऐसे समझ सकते हो आप। आपको इससे बारे में एक चीज़ पूछता हूँ मैं, आप बताओ कि लकड़ी के महल जैसे ये गयासुद्दीन तुगलक का बना, इसके अलावा एक सुल्तान एक शासक और हुआ है, दूसरा शासक आप बता दो कि लकड़ी का महल और किसका था इसके अलावा गयासुद्दीन तुगलक के। यानी भारतीय इतिहास में ऐसे दो शासक हुए हैं जिनके लकड़ी के महल बने हैं। दूसरा आप बता दो, नहीं तो फिर मैं ही बता दूंगा। चलो अब आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने जमीन बोसी सिजदा की प्रथा को समाप्त कर दिया था? जमीन बोसी सिजदा को प्रथा समा, जमीन बोसी सिजदा की प्रथा को समाप्त कर दिया था किस मुगल शासक ने?
देखो अच्छा क्वेश्चन है, जमीन जमीन बोसी जो ये सिजदा प्रथा थी आपको पता होगा बलबन के द्वारा स्टार्ट की गई थी। जो गुलाम वंश का शासक था ना बलबन, उसके द्वारा स्टार्टिंग की गई थी। और बलबन का जो वास्तविक नाम था वो बहाउद्दीन था। क्या था? बहाउद्दीन, याद रखना, इसके द्वारा शुरू की गई थी। और लोहा रक्त की नीति भी इसी के द्वारा चलाई गई थी बलबन के द्वारा। सिजदा और पाइबोस यानी यही जमीन बोसी ये प्रथा जो है ये भी इसी के द्वारा शुरू की गई थी। नवरोज त्यौहार के बारे में भी पूछा जा सकता है कि नवरोज त्यौहार मनाने की शुरुआत किसने की थी, तो याद रखना ये फारसी नववर्ष को कहा जाता है नवरोज, और इसकी शुरुआत की गई थी किसके द्वारा? बलबन के द्वारा ही। और बलबन ने खुद को अल्लाह यानी खुदा का पैगंबर कहा था। बलबन काफ़ी फेमस है, बलबन के आप बारे में आपने पढ़ा होगा तो काफ़ी कुछ जानते होंगे। खुद को कहा था यानी खुद को कहा था इसने नियावत ये खुदाई भी कहा था, और ये खुद को खुदा की परछाई कहता था, ये भी पढ़ा होगा आपने। और राजस्व विभाग यानी राजस्व विभाग को कहा जाता था इसके टाइम में दीवाने वजारत, क्या कहा जाता था? दीवाने वजारत। और सैन्य विभाग भी बनाया था इसने, उसको कहा कहा जाता था दीवाने आरिज, यानी राजस्व विभाग और सैन्य विभाग, या ऐसे समझ सकते हो दीवाने वजारत और दीवाने आरिज की भी इसने स्थापना की थी। और इसी के टाइम में हुआ था मंगोलों का दूसरा आक्रमण। पहला तो, तो पहला जो मंगोलों का आक्रमण हुआ था वो इल्तुतमिश इल्तुतमिश के टाइम में हुआ था, और दूसरा इसके टाइम में हुआ था मंगोलों का, तीसरा हुआ था अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में, आपको पता होगा। और इसका पुत्र था शहजादा मोहम्मद, उसको इसने भेजा था उस आक्रमण को रोकने के लिए, जिसमें उसकी मृत्यु हो गई थी। तो उसी वजह से दुखी होकर के इसने पुत्र वियोग में यानी बलबन ने अपनी प्राण अपने प्राण त्याग दिए थे। फिर इन दोनों की मृत्यु हो गई, तो इसके बाद इन्हें मेहरौली जो पार्क है ना दिल्ली में, उसमें दफनाया गया था। बलबन और इसके पुत्र को मेहर मेहरौली में दफनाया गया था दिल्ली में, और वहीं पर इनकी दोनों की कब्र है, याद रखना। तो काफ़ी कुछ बताया मैंने बलबन के बारे में। और क्वेश्चन पूछा है इसमें ज़मीन बोसी सिजदा की यानी सिजदा पाइबोस की इसकी सम, समाप्त किसके द्वारा किया गया था इसको, तो याद रखना मुगल वंश के शासक ये शाहजहाँ, इनके द्वारा इसको समाप्त किया गया था। शाहजहाँ के द्वारा ही ताजमहल बनवाया गया, शाहजहाँ के द्वारा ही दिल्ली का लाल किला बनवाया गया, शाहजहाँ के द्वारा ही दिल्ली की Jama Masjid, Delhi gate, Kashmiri gate, Lahori gate, Ajmeri gate, और क्या बताऊं आपको, लाल किले में ही दीवाने आम और दीवाने खास भी बनवाए गए। स्वर्ण सिंहासन भी इसके द्वारा बनवाया गया, यानी उसे जब उस टाइम कहा जाता था तख्ते ताउस, उसमें मयूर सिंह या उसे मयूर सिंहासन के नाम से भी जाना जाता था। और इसी में इसने ये भी इम्पोर्टेंट है कि मयूर सिंहासन में इसने कोहिनूर हीरा जो है उसको लगवाया था, मयूर सिंहासन में ही लगवाया था इसने कोहिनूर हीरे को। और उसको कौन लूट करके ले गया था ये और बता दो, याद रखना नादिर शाह का जो भारत दिल्ली पर आक्रमण हुआ था वो अपने साथ इस सिंहासन को भी लूट करके ले गया था।
ठीक है, तो ये जमीन बोसी सिद्धा की प्रथा को समाप्त किया था शाहजहां ने। आगे देखो, अद्दा और बिख सल्तनत काल में जाने जाते थे। अद्दा और बिख सल्तनत काल में काल में जाने जाते थे। क्या थे ये अद्दा और बिख? भूमि की इकाई थी, सिक्के थे या सेना की टुकड़ी थी या कोई नहीं थे? अद्दा और बिख बताओ, अद्दा और बिख किस वजह किस नाम से जाने जाते थे? तो याद रखना अद्दा और बिख जो थे सल्तनत काल में जाने जाते थे सिक्के, सिक्के के रूप में जाने जाते थे ये। याद रखना अद्दा और बिख जो है सल्तनत काल में सिक्के के रूप में जाने जाते थे। देखो सल्तनत काल के बारे में बता दूं कब से कब तक चला था, यानी 1206 से गुलाम वंश की स्टार्टिंग से 1526 यानी पानीपत के पहले युद्ध तक रहा था ये सल्तनत काल। और इसमें कुल कितने शासकों ने किस कितने वंशों ने शासन किया था? तो कुल इसमें पांच पांच वंशों ने इसमें शासन किया था। गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोधी वंश, आपको पता होगा। तो देखो ये अद्दा और जो बिख होते थे ना, ये अद्दा जो होता था ये जीतल का, यानी जो जीतल था, जीतल और टंका जो इल्तुतमिश के द्वारा स्टार्टिंग की गई थी इसकी, यानी चांदी के टंके, चांदी की जो मुद्रा थी इल्तुतमिश के जो द्वारा जो जारी की गई थी उसको तो कहा जाता था टका या टंका, और तांबे के जो जारी किए गए थे उनको कहा जाता था जीतल। तो याद रखना ये जो अद्दा है ये जीतल का एक आ, ऐसे समझ सकते हो, क्या बताऊं इसके बारे में कि जो ये अद्दा जो था ये जीतल का आधा था, और जो ये क्या बोलते हैं ये बिख जो था ये जीतल का चौथाई था, यानी अद्धा तो जीतल का आधा था और बिख जीतल का कितना था, एक चौथाई था। याद रखना इसके बारे में। अब देखो भारत में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब मनाया जाता है? अंतरिक्ष दिवस तो देखो अभी 23 अगस्त को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान जो थर्ड भेजा इंडिया ने वो पहुंचा, तो उसी के उपलक्ष्य में अब ये चंद्रयान यानी अंतरिक्ष दिवस घोषित किया गया, आपको पता होगा। और जिस जगह पर चंद्रयान थ्री ने लैंड किया था उस जगह को नाम दिया शिवशक्ति पॉइंट। चौदह जुलाई को भेजा गया और तेईस अगस्त को पहुंच गया वो चंद्रयान थ्री, ठीक है। और इसमें यूज किया था L V M three M four rocket का, किसका? L V M three M four का। तो याद रखना चंद अंतरिक्ष दिवस मनाया जाता है हर साल तेईस अगस्त को। निम्न यौगिकों को उनके अनुप्रयोग से संबंधित किया गया है, सत्य युग्म का चयन कीजिए। निम्न यौगिकों को उनके अनुप्रयोग से संबंधित किया गया है, सत्य युग्म का आपको चयन करना है। जिंक का इलेक्ट्रिक बल्ब में टेट्राएथिल लेड यानी एंटीनाक एजेंट, टेक्सोल विस्फोटक, नाइट्रोसेल्यूलोज संश्लेषित रेशा है। बताओ उसमें जो सही है ना उसका आपको वो करना है, क्या बोलते हैं, छांटना है सही को, क्वेश्चन नंबर सत्रह में। तो देखो इसमें जो मिलान है आपके सामने ये बी सही है इसमें, बाकी सभी गलत हैं इसमें। टेट्रा एथिल लेड यानी एंटीनाक एजेंट, ये मिलान ठीक है। देखो सब कुछ इसके बारे में बता दूं देखो ये जो ऑप्शन बी जो सही मिलाने हैं, टेट्रा एथिल लेड, इसका जो प्रयोग होता है एंटीनाक एजेंट के रूप में होता है। किसके रूप में? एंटीनाक एजेंट के रूप में। टेट्रा एथिल लेड का प्रयोग एंटीनाक एजेंट के रूप में होता है। और जिंक जो है, जिंक का प्रयोग किस में होता है? तो जिंक का प्रयोग होता है गैल्वनीकरण में। किसमें? गैल्वनीकरण में, ये पढ़ा होगा आपने। और इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिक बल्ब में क्या होता है प्रयोग में? इलेक्ट्रॉनिक बल्ब में टंगस्टन का प्रयोग होता है। किसका? ये भी पढ़ा होगा आपने, टंगस्टन का प्रयोग होता है इलेक्ट्रिक बल्ब में। और ये टेक्साल का प्रयोग, ये भी इंपॉर्टेंट है। टेक्साल का प्रयोग एक कैंसर रोधी दवा के रूप में होता है। किसके में? ना कि विस्फोटक के में। कैंसर रोधी दवा के रूप में टेक्साल का प्रयोग होता है। और नाइट्रोसेलुलोज का, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये क्या है फिर? क्या ये संश्लेषित, संश्लेषित रेशा है? देखो नाइट्रोसेलुलोज जो है एक प्रकार का विस्फोटक होता है, ना कि संश्लेषित रेशा होता है। क्या होता है? ये विस्फोटक होता है, विस्फोटक समझ लेना इसे, ठीक है। नाइट्रोसेलुलोज होता है एक विस्फोटक, और ये टेक्साल ये एक कैंसर रोधी दवा होती है। <clears throat> और ये टेट्रा एथिल लेड जो है ये एंटीनाक, दोबारा बताता हूँ क्या, tetra ethyl lead, tetra ethyl lead का जो प्रयोग होता है यह एंटीनाक एजेंट के रूप में होता है। और जिंक का, जिंक का गैल्वनीकरण में होता है, और इलेक्ट्रिक बल्ब में टंगस्टन का प्रयोग होता है। अब देखो आगे क्वेश्चन नंबर अठारह, आवर्ती, आवर्त सारणी की विशेषताएं कौन सी नहीं है? आवर्त सारणी की कौन सी विशेषताएं नहीं है ये पूछा है इसमें। चलो करने की कोशिश करते हैं आवर्त सारणी की विशेषताओं के बारे में। देखो इसमें ऑप्शन ये है कि बाएं से दाएं जाने पर परमाणु त्रिज्या बढ़ती है क्या? आवर्त सारणी के बारे में पढ़ा होगा तो बाएं से दाएं जाने पर परमाणु त्रिज्या बढ़ती है क्या? देखो पहला ही गलत है इसमें। बाएं से दाएं जाने पर परमाणु, इसमें आवर्त सारणी में परमाणु त्रिज्या बढ़ती नहीं है बल्कि घटती है। क्या होती है? घटती है। और इसलिए परमाणु आकार बाएं से दाएं जाने पर घटता है, यानी बाएं से दाएं जाने पर परमाणु त्रिज्या तो घटती है, और जब त्रिज्या घटेगी तो उसका आकार भी घटेगा, यानी छोटी त्रिज्या हो जाएगी तो आकार भी तो छोटा हो जाएगा। व्यास बढ़ेगा यानी त्रिज्या बढ़ेगी तो उसका आकार भी बढ़ेगा, और त्रिज्या छोटी हो जाएगी तो उसका आकार भी छोटा हो जाएगा। तो पहला ही गलत है इसमें, और यही पूछा है कि कौन सी विशेषता नहीं है। दूसरा देखो इसमें ऊपर से नीचे जाने पर विद्युत ऋणात्मकता प्राय घटती है, ये सही है इसका। ऊपर से नीचे जाने पर विद्युत ऋणात्मकता प्राय घटती है, और बाएं से दाएं जाने पर विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है, ये भी ठीक है। और किसी एक वर्ग के सभी तत्वों की संयोजी इलेक्ट्रॉन संख्या जो है समान होती है, ये भी ठीक है। किसी एक वर्ग के सभी तत्वों की जो तत्वों की संयोजी इलेक्ट्रॉन संख्या जो होती है वो समान होती है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन यही गलत है और यही गलती पूछा है, यही आंसर है इसका।
वर्ष 1927 में गठित साइमन कमीशन में किसके सुझाव पर एक भी भारतीय सदस्य को शामिल नहीं किया गया था? किस, किसने सुझाव दिया था जो साइमन कमीशन आया था 1927 में, जिसका काफ़ी जोर शोर से विरोध किया गया था, उसमें एक भी भारतीय को शामिल नहीं करने के लिए ये किसने सुझाव दिया था, ये पूछा है इसमें। आपको वैसे तो उसके बारे में पता होगा, कुल सात सदस्य थे उसमें और सभी अंग्रेज थे, एक भी भारत नहीं था। मेन कारण तो ये भी था इसका विरोध करने का। और ये इसी इसी के बारे में पूछा है कि जो ये सात सभी अंग्रेज शामिल किए गए थे, इसको शामिल करने का यानी भारतीयों को शामिल नहीं करने का ये सुझाव किसने दिया था? क्या लॉर्ड मैकडोनाल्ड ने दिया था या लॉर्ड इरविन ने दिया था या विंस्टन चर्चिल ने दिया था या सर साइमन ने दिया था? क्वेश्चन नंबर उन्नीस के बारे में बताना है आपको। देखो ये अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा। ये जो सुझाव के बारे में पूछा है, इससे पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये बताओ कि साइमन आयोग जो भारत भेजा गया था वो क्यों भेजा गया था? और आपको ये पता होगा कि जो प्रांतों में द्वैत शासन जो लगा था वो 1919 से लगा था, आपको सभी को पता होगा अच्छे से। यानी प्रांतों में जो द्वैत शासन लगाया गया था चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम के तहत 1919 से लेकर के 1935 तक प्रांतों में द्वैत शासन लगाया गया था, आपको पता होगा अच्छे से। लेकिन 1935 का जो हाँ तो 1935 का जो भारत शासन अधिनियम आया था, आपको उसके बारे में भी पता होगा कि प्रांतों से 1935 भारत शासन अधिनियम के द्वारा ही प्रांतों से द्वैत शासन को समाप्त करके केंद्र में लगा दिया गया था। ठीक है, केंद्र में लगा दिया गया। और ये जो द्वैत शासन लगा था प्रांतों में, यानी 1919 से लेकर के 1935 तक, इसी की समीक्षा करने के लिए इसको भेजा गया था साइमन आयोग को। यानी द्वैत शासन जो प्रांतों में लगा था उसकी समीक्षा करने के लिए ही इसको भेजा गया था साइमन आयोग को। और इसमें कोई भी भारतीय नहीं था, सभी सातों अंग्रेज थे इसमें। ठीक है, और इसका काफ़ी विरोध किया गया था, काफ़ी विरोध हुआ था इसका। और ये जब पहुंचा था ना, इसका जो काफ़ी विरोध हुआ था, मुंबई में पहुंचा था ये सबसे पहले, और इसका काफ़ी विरोध हुआ था। मुंबई कब पूछ पहुंचा था ये भी पूछा जा सकता है। तो ये पहुंचा था तीन फरवरी, तीन फरवरी 1928 को पहुंचा था ये मुंबई में। और इसने अपनी रिपोर्ट 1930 में रखी थी। कब रखी थी? 1930 में रिपोर्ट दी थी इसने 1930 में। और जो इसके द्वारा रिपोर्ट दी गई थी ना 1930 में, उसी रिपोर्ट पर चर्चा करने के लिए ही 1930, 31 और 32 में लंदन में तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। यानी जो 1930 में इस साइमन कमीशन के, साइमन आयोग या साइमन कमीशन के द्वारा जो रिपोर्ट सौंपी गई थी, उसी पर चर्चा करने के लिए लंदन में 1930 में, 1931 में और 32 में तीन गोलमेज सम्मेलन किए गए थे। याद रखना, ये भी समझ लेना। देखो, भारत शासन जो द्वैत शासन लगा था 1919 वाला 35 तक, उसकी समीक्षा करने के लिए तो भेजा गया था साइमन आयोग को। और जो साइमन आयोग के द्वारा 1930 में रिपोर्ट पेश की गई थी उस पर चर्चा करने के लिए तीन गोलमेज सम्मेलन किए गए थे लंदन में 1930 में, 31 में, 32 में, ठीक है। और इसमें जो साइमन आयोग में ये क्वेश्चन में आप, आपके सामने आता हूँ, इसमें पूछा है कि साइमन आयोग में एक भी भारतीय को शामिल नहीं करने का जो सुझाव सुझाव दिया गया था, ये याद रखना, ये दिया था लॉर्ड इरविन ने। किसने दिया था? क्वेश्चन नंबर 19 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, इरविन के द्वारा दिया गया था ये सुझाव, ठीक है, याद रखना। अब देखो क्वेश्चन नंबर 20 है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संबंध में सुरक्षा कपाट का सिद्धांत किसने दिया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संबंध में सुरक्षा कपाट का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? क्या बाल गंगाधर तिलक ने दिया था, विवेकानंद ने दिया था, लाल लाल लाला लाजपत राय ने दिया था या श्री नारायण गुरु ने दिया था? अच्छा क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संबंध में सुरक्षा कपाट का सिद्धांत किसने दिया था? और देखो ये जो सुरक्षा कपाट का जो सिद्धांत था ना, ये जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संबंध में सुरक्षा कपाट का सिद्धांत दिया गया था, ये लाला लाजपत राय के द्वारा दिया गया था। कब दिया गया था? 1916 में। इन्होंने अपनी पुस्तक लिखी थी यंग इंडिया, कौन सी? यंग इंडिया, उसमें दिया था। और इनके अनुसार उसमें मानना था कि जो ए ओ ह्यूम के द्वारा कांग्रेस की स्थापना की गई थी ना, वो उनकी द्वारा जो स्थापना की गई थी वो राष्ट्रीय चेतना से सुरक्षा के रूप में की गई थी कांग्रेस की स्थापना। यानी इन्होंने ऐसा माना था कि ए ओ ह्यूम के द्वारा जो कांग्रेस की स्थापना की गई थी राष्ट्रीय से राष्ट्रीय चेतना से सुरक्षा के रूप में की गई थी कांग्रेस की स्थापना। याद रखना, इसी वजह से सुरक्षा कपट नाम दिया इस सिद्धांत को, और इसको दिया था राष्ट्रीय कांग्रेस के संबंध में लाला लाजपत राय ने। अच्छा क्वेश्चन है ये भी। राष्ट्रीय आंदोलन की निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रम में व्यवस्थित करना है तथा कूट का प्रयोग कर सही विकल्प चुनना है आपको। देखो बंगाल विभाजन, भारत का इसका कांग्रेस का पहला अधिवेशन, स्वराज पार्टी का गठन और भारत छोड़ो आंदोलन। तो अगर आप सभी को इन चारों के बारे में अच्छे से पता होगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आसानी से कर लोगे। चलो देखो मैं करवाता हूँ आपके सामने। देखो बंगाल विभाजन कब हुआ था, तो याद रखना बंगाल विभाजन हुआ था 1905 को। और कांग्रेस का पहला अधिवेशन कब हुआ? कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ था अठारह सौ पचासी को। कहाँ पर हुआ था? मुंबई में हुआ था। और स्वराज पार्टी की स्थापना कब की थी? ये क्वेश्चन भी काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है कि स्वराज पार्टी की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई थी और क्या उद्देश्य था इसका। तो बता दूं स्वराज पार्टी की स्थापना मार्च 1923 में की गई थी। कब? मार्च 1923 में। और किसके द्वारा? चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। और इसको स्वराज पार्टी का जो करने का जो उद्देश्य था ना, स्थापित करने का, यानी स्वराज पार्टी की स्थापना का जो प्रमुख उद्देश्य थे वो स्वराज की प्राप्ति था, असहयोग को सफल बनाना था और सरकार की नीतियों का विरोध करना था। ये तीन प्रमुख उद्देश्य थे इसको।
इसकी स्थापना के स्वराज पार्टी के जो 1923 में की थी, स्वराज की प्राप्ति, असहयोग को सफल बनाना और सरकार की नीतियों का विरोध करना। फिर इसके आगे है फिर भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन तो फेमस है, इसके बारे में तो सभी को पता होगा। 8 अगस्त 1942 से शुरू हुआ था मुंबई के ग्वालियर ग्रा-, ग्वालियर ग्राउंड से, ठीक है। तो याद रखना 8 अगस्त 1942 को। तो देखो सबसे पहले कौन सा आएगा इसमें, सबसे पहले कौन सा आएगा? अठारह सौ पचासी वाला कांग्रेस का पहला अधिवेशन सबसे पहले दो आएगा। उसके बाद आएगा इसमें 1905 वाला बंगाल विभाजन एक आएगा दो के बाद। फिर आएगा स्वराज पार्टी तीन आएगा और एंड में आएगा चार। दो एक तीन चार देखना है आपको ऑप्शन में, दो एक तीन चार, तो इसका ऑप्शन बी सही है बिल्कुल, दो एक तीन चार। चलो अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस को। फ्लोएम के संबंध में असत्य कथन की पहचान करें। फ्लोएम के संबंध में असत्य कथन की पहचान करें। <clears throat> देखो पहला, पहला ऑप्शन है इसमें फ्लोएम पौधों का संवहनी ऊतक होता है जिससे पोषकों का परिवहन होता है। देखो पहला ऑप्शन, ऑप्शन तो बिल्कुल सही है, फ्लोएम जो होता है पौधों का संवहनी ऊतक होता है और जिससे पोषकों का परिवहन होता है, ये बिल्कुल ठीक है। और दूसरा है इसमें ऑप्शन बी है कि फ्लोएम तैयार भोजन को जड़ों, बीजों व फलों तक पहुंचाने में परिवहन तंत्र के रूप में कार्य करता है। फ्लोएम, फ्लोएम तैयार भोजन को जड़ों, बीजों व फलों तक पहुंचाने में परिवहन तंत्र को तंत्र के रूप में कार्य करता है, ये भी सही है। सी है इसमें फ्लोएम में परिवहन में जीटीपी और सीटीपी का उपयोग होता है क्या? देखो ये तीसरा ऑप्शन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसके बारे में कि फ्लोएम में जीटीपी और सीटीपी का बिल्कुल प्रयोग नहीं होता है, यानी फ्लोएम में जीटीपी और सीटीपी का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं होता है। तो फिर किसका प्रयोग होता है? एटीपी का, एटीपी ऊर्जा का प्रयोग होता है, याद रखना एटीपी का, एटीपी का प्रयोग होता है, ना कि जीटीपी और सीटीपी का। इंपॉर्टेंट है अपने आप में, याद रखना। और चौथा भी देख लो, फ्लोएम में परिवहन में एटीपी का प्रयोग होता है, तो ये सही है, ठीक है। तो ये गलत है। देखो इसमें जीटीपी और सीटीपी का प्रयोग दिया है, इसमें एटीपी, एटीपी का प्रयोग दिया है। बाकी ए और बी तो ऑप्शन से लगने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आंसर होगा या तो सी में से होगा या डी में से होगा। अगर आपको पता है कि एटीपी का प्रयोग होगा तो आसानी से कर दोगे कि आंसर सी होगा, ठीक है। आगे देखो अब क्वेश्चन नंबर तेईस है। अब ये सूची दी हुई है एक और दो, इसमें आपको असत्य मिलान छांटना है आपके आगे। पेप्सिन जो है एंजाइम का विखंडन करता है क्या?
देखो आपको एक चीज़ बता देता हूँ एंजाइम और हार्मोन के बारे में कि जो एंजाइम होते हैं ना एक जैविक उत्प्रेरक होते हैं, जबकि जो हार्मोन होते हैं ये जैविक उत्प्रेरक उत्प्रेरक नहीं होते हैं। याद रखना, हार्मोन जैविक उत्प्रेरक नहीं होते हैं और एंजाइम एक जैविक उत्प्रेरक होते हैं। और ये जो एंजाइम होते हैं हमें ऊर्जा नहीं देते, लेकिन ये जो होते हैं ऐसे कह सकते हो कि ये उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। यानी कैसे समझाऊं आपको, यानी जो शरीर की मेटाबॉलिज्म जो क्रिया होती है उसको बढ़ा देते हैं ये, यानी ये एक उत्प्रेरक का कार्य करते हैं, सहयोग के रूप में कार्य करते हैं, याद रखना। और ये जो हार्मोन होते हैं, हार्मोन के बारे में बता दूं, ये प्रोटीन से लेकर स्टेरॉयड तक की एक संरचना होती है, प्रोटीन से लेकर स्टेरॉयड तक की, ठीक है। और ये जैविक उत्प्रेरक नहीं होते हैं। और देखो इसमें पेप, पेप्सिन जो है, पेप्सिन एंजाइम का विखंडन करता है क्या, डीएनए प्रोटीन निर्माण का सूचना स्रोत होता है। और एमाइलेज स्टार्च को सरल शर्करा में विखंडित करता है। हार्मोन एक प्रकार का जैविक उत्प्रेरक होता है। देखो मैंने अभी हार्मोन के बारे में बताया था कि हार्मोन जो होते हैं एक जैविक उत्प्रेरक नहीं होते हैं, जैविक उत्प्रेरक जो होते हैं यहाँ एंजाइम होते हैं, ठीक है। तो यही ऑप्शन डी गलत है, यही आंसर हो जाएगा इसका, बाकी सभी सही हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, जीवों के वर्गीकरण में वर्ग और कुल के मध्य कौन सा स्तर आता है? जीवों के वर्गीकरण में वर्ग और कुल के मध्य में कौन सा स्तर आता है? क्वेश्चन नंबर चौबीस करना है अब आपके सामने है। जीवों का जो वर्गीकरण है उसमें वर्ग और कुल के मध्य में कौन सा स्तर आता है? वर्ग और कुल के मध्य में। अच्छा क्वेश्चन है ये। क्या गण, वंश, जाति या संघ? बताओ। देखो आपने पढ़ा हो तो एक अंतर्राष्ट्रीय नामकरण कोड है। क्या है? अंतर्राष्ट्रीय नामकरण कोड। उसमें जीवों के वर्ग वर्ग जीवों के वर्गीकरण की कुल सात श्रेणियों को परिभाषित किया गया है। यानी जो अंतर्राष्ट्रीय नामकरण कोड है ना, उसमें जीवों की कुल सात श्रेणियों में परिभाषित किया गया है। कुल सात श्रेणियों को परिभाषित किया गया है जीवों की उसमें, ठीक है। और इसमें देखो सबसे बड़ी जो श्रेणी है उसको नाम दिया गया है जगत। एक सेकंड, चलो पेज ले लेता हूँ। कि देखो सबसे बड़ी जो श्रेणी है उसको नाम दिया गया है जगत। जगत के अंतर्गत फिर उससे छोटी है संघ, ठीक है। जगत में तो सभी आते हैं, संघ उससे छोटी है, फिर संघ के बाद जो आएंगे वो संघ के अंतर्गत आएंगे सभी। संघ से छोटी है वर्ग, और वर्ग से छोटी क्या है फिर? वर्ग से छोटी है गण, और गण से छोटी है कुल, और कुल से छोटी है वंश। ये क्रम भी याद कर लेना अच्छे से। और वंश से छोटी है, सबसे छोटी क्या है? जाति। ठीक है, याद रखना ये अंतर्राष्ट्रीय नामकरण जो कोड है, अंतर्राष्ट्रीय नामकरण जो कोड है उसमें जीवों के वर्गीकरण की कुल सात श्रेणियों को परिभाषित किया है और मैंने वो सभी आपके सामने लिख दिए हैं। पहली जगत, संघ, वर्ग, गण, कुल, वंश और जाति। दोबारा देखो अच्छे से, तीन चार बार इन्हें रिवाइज कर लो, कंठस्थ हो जाएंगी। जगत, संघ, वर्ग, गण, कुल, वंश, जाति। जगत, संघ, वर्ग, गण, कुल, वंश, जाति, ये जीवों के वर्गीकरण की कुल सात श्रेणियां हैं। ठीक है, तो अब आगे देखते हैं, एक सेकंड। तो इसमें यही पूछा है कि मध्य कौन सा आएगा, किसके बीच में पूछा है? वर्ग और कुल के बीच में। तो मैंने बताया था अभी वर्ग और कुल के बीच में आएगा क्या? गण आएगा। ठीक है, वर्ग के बाद क्या आता है? गण, और कुल के बाद वंश, वंश के बाद जाति आती है। ठीक है, तो क्या आएगा? गण। ऑप्शन ए सही है इसका, क्वेश्चन नंबर चौबीस का आंसर ऑप्शन ए गण। अब देखो, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने भारतवर्ष की नहीं, भारत की प्रथम महिला इंदिरा गांधी ने बारह वर्ष की आयु में किस आंदोलन से जुड़ी थी या किस आंदोलन में भाग लिया था और एक सेना का भी गठन किया था? मात्र बारह वर्ष की थी ये जब एक आंदोलन से जुड़ गई थी और एक सेना का भी गठन किया था इन्होंने। तो क्या यह असहयोग आंदोलन से जुड़ी थी, भारत छोड़ो आंदोलन में, या होम रूल आंदोलन में, या सविनय अवज्ञा आंदोलन में? बताओ। देखो सभी के बारे में बता दूं आप सभी को कि जो ये असहयोग आंदोलन है उन्नीस सौ बाईस में शुरू हुआ था। देखो मैं कितनी जल्दबाजी करता हूँ, कितनी गलती करता हूँ। उन्नीस सौ बाईस में नहीं, बाईस में नहीं, उन्नीस सौ बीस में शुरू हुआ था, उन्नीस सौ बाईस तक चला था। कब तक? उन्नीस सौ बाईस तक चला था। और ये शुरू भी पूछा जा सकता है कब हुआ था? एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को शुरू हुआ था और बारह अगस्त, बा-, सॉरी, बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को शुरू हुआ था। वो एंड हुआ था इसका, जो चौरी चौरा घटना हुई थी ना, उसकी वजह से, उसकी वजह से महात्मा गांधी ने इसको फिर समाप्त कर दिया था। और उसके बाद फिर, अ, विद्रोह फैलाने या अहिंसा फैलाने, हिंसा फैलाने के जुर्म में फिर महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया था और छः वर्ष की सज़ा सुना दी गई थी। लेकिन तबीयत खराब हो गई थी तो फिर उन्हें रिहा कर दिया था उन्नीस सौ चौबीस में। ठीक है, याद रखना। और ये जो आपके सामने भारत छोड़ो आंदोलन बताया था मैंने अभी, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को शुरू हुआ था। कब? आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को। होम रूल उन्नीस सौ सोलह को तिलक के द्वारा और उसके बाद एनी बेसेंट के द्वारा भी। सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस में शुरू हुआ था। कब? उन्नीस सौ तीस में। तो ये पूछा है वह इसमें आपके सामने कि किससे जुड़ी थी इंदिरा गांधी, और एक सेना का गठन भी किया गया था उनके द्वारा। तो याद रखना ये जो जुड़ी थी सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी जो उन्नीस सौ तीस में शुरू हुआ था उससे जुड़ी थी, और इनके द्वारा एक वानर सेना का भी गठन किया गया था।
बच्चों, बच्चों को साथ लेकर के एक वानर सेना का गठन किया था, और यानी बच्चों की सेना, और ये संयुक्त उसमें शामिल थी तो उसी को नाम दिया था वानर सेना, याद रखना। और ये इंदिरा गांधी तब मात्र बारह वर्ष की थी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखो, किसे बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण के जनक के नाम से जाना जाता है? किस व्यक्ति को बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है? Sir Syed Ahmad Khan, Syed Ahmad Barelvi, Mohammad Khan, Abdul Latif. Question number छब्बीस है आपके सामने, बताओ। तो इसका सही जवाब है आपके सामने क्वेश्चन नंबर छब्बीस का ऑप्शन डी, अब्दुल लतीफ़ जो हैं इन्हें बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है। और इनसे संबंधित एक और पॉइंट है याद रखना कि इनके द्वारा अठारह सौ तिरसठ में कलकत्ता में ही मोहम्मडन लिटरेरी एवं साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी। अठारह सौ तिरसठ में किसकी? मोहम्मडन लिटरेरी और साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी। और यह संस्था जो है मुसलमानों में पश्चिमी शिक्षा का प्रसार और प्रचार कर उनमें चेतना का प्रसार करती थी। किसका? पश्चिमी शिक्षा का, जो अंग्रेज़ों की या यूरोप की जो शिक्षा थी उसके माध्यम से चेतना का प्रसार करती थी। अब देखो आगे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतों में गठित कांग्रेस की सरकार कितने समय तक कार्यरत रही थी? उन्नीस सौ सैंतीस में जो कांग्रेस की सरकार बनी थी वो कितने समय तक रही थी, बताओ। यानी उनतीस सौ, उनतीस सौ सैंतीस में जो अंतरिम सरकार बनी थी कांग्रेस की, वो सरकार कितने दिन तक रही थी? देखो अच्छा क्वेश्चन है, इसे अच्छे से समझ लेना कि जो उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतों में जो गठित कांग्रेस की सरकार बनी थी वो मात्र अट्ठाईस महीने तक रही थी। कितने टाइम तक? अट्ठाईस महीने तक। आपको पता होगा कि उन्नीस सौ सैंतीस में भारत में प्रथम बार प्रांतीय चुनाव हुए थे। कब हुए थे? उन्नीस सौ सैंतीस में हुए थे और ग्यारह प्रांतों में हुए थे। उसमें से छः प्रांतों को तो पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ था कांग्रेस को, और दो राज्यों में कांग्रेस का गठबंधन हुआ था। इस तरह से कह सकते हो कि कुल आठ राज्यों में कांग्रेस की सरकार बनी थी। उसके अलावा दो राज्य पंजाब और बंगाल में बनी, बनी थी मुस्लिम की सरकार, यानी मुस्लिम लीग की सरकार। और इसके बाद अट्ठाईस महीने, यानी अट्ठाईस महीने के बाद कांग्रेस के द्वारा उन्नीस सौ उनतालीस में मंत्रिपरिषद से सामूहिक रूप से कह सकते हो इस्तीफा दे दिया गया था। और इसके कारण भी आपके सामने बताए जाते हैं कि समझ लेना उसके बारे में कि जो इस्तीफा दिया गया था कांग्रेस के द्वारा सामूहिक रूप से, उसके प्रमुख कारणों में हम शामिल कर सकते हैं कि कांग्रेस की बिना मर्जी के तो भारतीय सेना को जो द्वितीय युद्ध चालू हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक चला था, यानी कांग्रेस की उसमें मंजूरी या कांग्रेस की सलाह लेना, लेना भी उन्होंने जरूरी नहीं समझा था, तो कह सकते हो कांग्रेस की बिना मर्जी के भारतीय सैनिकों को विश्व युद्ध में शामिल कर दिया था। एक ये भी कारण हो सकता है। और दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि युद्ध के बाद भारतीयों के संविधान के निर्माण का जो प्रस्ताव अंग्रेजों को दिया गया था उसको उन्होंने ठुकरा दिया था। यानी भारतीय युद्ध जो होगा ये 1945 का, इसके बाद भारतीयों को संविधान निर्माण का जो प्रस्ताव भेजा था भारतीयों ने अंग्रेजों को, उसको उन्होंने ठुकरा दिया था, और ये भी कारण हो सकता है। तो ये प्रमुख दो कारण हो सकते हैं ये गठित कांग्रेस के इस्तीफे के, याद रखना। लेकिन इसकी खुशी में मुस्लिम लीग के द्वारा, पता है आपको, 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को ही मुक्ति दिवस मनाया गया था। 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को ये भी पूछा जा सकता है कि मुस्लिम लीग के द्वारा मुक्ति दिवस क्यों मनाया गया था। तो याद रखना जो कांग्रेस की सरकार थी उसके, उसके द्वारा सामूहिक जो इस्तीफा दे दिया गया था उसके उपलक्ष्य में मनाया गया था मुक्ति दिवस। और इसमें साथ भी दिया था भीमराव अंबेडकर ने। किसका? मुस्लिम लीग का, याद रखना। मुस्लिम लीग के, के पत, यानी मुस्लिम लीग के साथ में रहे थे ये जो भीमराव अंबेडकर थे जब ये मुक्ति दिवस मनाया गया था, था। ठीक है, तो 28 माह तक रही थी मात्र कांग्रेस की सरकार। अब देखो क्वेश्चन नंबर 28 है, सर्वाधिक मीथेन उत्सर्जन के स्रोत का चयन कीजिए। सर्वाधिक, सर्वाधिक जो मीथेन है इसका उत्सर्जन किस स्रो-, स्रोत से होता है ये पूछा है इसमें। क्या मीथेन सबसे अधिक आर्द्रभूमि से निकलती है? क्या जीवाश्म ईंधन से निकलती है जब जीवाश्म ईंधन का खनन होता है तो? क्या लैंडफिल व कृषि संबंधी अपशिष्ट से निकलती है या धान के खेत से? सर्वाधिक मीथेन कहाँ पर निकलती है? तो याद रखना जो सर्वाधिक मीथेन का उत्सर्जन होता है वो आर्द्र भूमियों से होता है। कहाँ से? आर्द्र भूमियों से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आर्द्र भूमियों से कितना होता है? तकरीबन कुल मीथेन का 27%। और जीवाश्म ईंधन का खनन जब होता है तो उससे कितना निकलता है? 22% मीथेन निकलता है जीवाश्म ईंधन के खनन से। उसके अलावा जीवाश्म ईंधन के खनन से 22 हो गया। पशुधन से भी पूछा जा सकता है, यानी लैंडफिल व कृषि संबंधी अपशिष्ट से, तो इसमें कितना निकल सकता है? लैंडफिल और कृषि संबंधी अपशिष्ट से तो बाईस, बारह परसेंट के करीब है, लेकिन जो पशुधन होता है ना उससे तकरीबन कितना, 17% के करीब, तो तीसरे स्थान पर पशुधन समझ सकते हो। और, और इसके अलावा प्राकृतिक भूवैज्ञानिक बीज वगैरह जो होते हैं उनसे भी 7% के लिए वो भी उत्तरदायी हैं। धान के खेत से भी होता है, कितना होता है? तकरीबन 6% के करीब। और दीमक, दीमक से भी होता है, और दीमक के अलावा और भी कुछ होते हैं जिससे 3% के करीब। और पादप पदार्थ जो होते हैं उनका अगर दहन करोगे तो उससे भी मीथेन का उत्सर्जन होता है। तो याद रखना सबसे अधिक होता है आर्द्र भूमि से। क्वेश्चन नंबर 29 देखो, लेंटिस आवास किस प्रकार के आवास से संबंधित है? लेंटिस आवास किस प्रकार के आवास से संबंधित है? लेंटिस आवास क्या बहती नदी व झरने से, ज्वार नद मुख से, तालाब व दलहल, दलहन से, दलदल से, या सभी से? लेंटिस आवास किस प्रकार के आवास से संबंधित है बताओ।
तो इसके बारे में बता दूं कि लेंटिस आवास जो है तालाब व दलदल से संबंधित है। किससे? तालाब व दलदल से। ऐसे जलीय आवास लेंटिस आवास के अंतर्गत आते हैं जिनका जल स्थिर रहता है। देखो नदी का जो जल है वो स्थिर नहीं रहता है, गतिशील है, ज्वारनद मुख का भी, लेकिन जो ये तालाब और दलदल होते हैं तो इनका जल स्थिर रहता है। और लेंटिस आवास किस क्षेत्र को कहेंगे हम? ऐसे जलीय आवास जिसका जल स्थिर हो, यानी ऐसे जलीय आवास जिसका जल स्थिर हो उस आवास के अंतर्गत, तो उसको हम लेंटिस आवास की संज्ञा देंगे, याद रखना। और इसके अंतर्गत हम तालाब, दलदल, झील वगैरह इन सभी को शामिल करेंगे। अब देखो इसमें आपके सामने ये मिलान करना है, मिलान करने के लिए ही दिया हुआ है। एक साइड में ये अधिनियम वगैरह दिए हुए हैं और एक साइड में उनका डेट दिया हुआ है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? वायु प्रदूषण व नियंत्रण अधिनियम कब आया? अनुसूचित जाति व अन्य पारंपरिक वन निवासी यानी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम ये कब आया? और वन संरक्षण अधिनियम, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बताओ क्वेश्चन नंबर तीस। देखो पर्यावरण पर्यावरण संरक्षण अधिनियम तो याद रखना ये आया था उन्नीस सौ छियासी को। कब पारित हुआ? उन्नीस सौ छियासी को। तो ए का हो जाएगा दो सबसे पहले। और वायु प्रदूषण व नियंत्रण अधिनियम, वायु प्रदूषण व नियंत्रण अधिनियम तो याद रखना ये उन्नीस सौ इक्यासी से संबंधित है। किससे? उन्नीस सौ इक्यासी से। तो दो का बी का हो जाएगा चार, बी का हो जाएगा चार। और अनुसूचित जनजाति व अन्य पारंपरिक वन निवासी अधिनियम तो ये संबंधित है दो हज़ार छह से, तो इसका तीन ही हो जाएगा, तीन का तीन। अब देखो इसमें बचा वन संरक्षण अधिनियम, ये इंपॉर्टेंट है। वन संरक्षण अधिनियम वैसे तो सभी संरक्षण अधिनियम है ये सम इम्पोर्टेंट है अधिनियम जो है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये जो वन संरक्षण अधिनियम है ये कब पारित हुआ था? ये उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था। तो चार का हो जाएगा एक, दो चार तीन एक, ऑप्शन देख लेना, दो चार तीन एक, तो इसका ऑप्शन ए ही बिल्कुल ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर इकतीस है, ड्यूगोंग नामक समुद्री जीव जो कि विलोपन के कगार पर है कहाँ पाया जाता है? ड्यूगोंग इंपॉर्टेंट है। ड्यूगोंग नामक समुद्री जीव विलोपन के कगार पर है वैसे तो, और ये कहाँ पाया जाता है? क्या सुंदरबन क्षेत्र में, अरब सागर में, मन्नार की खाड़ी में या पश्चिमी घाट में?
और याद रखना इस ड्यूगोंग के बारे में बता दूं आपको कि इसे समुद्री गाय के रूप में भी जाना जाता है, इसी को कहा जाता है समुद्री गाय। किसको? ड्यूगोंग को। और यह एक स्तन, स्तनधारी यानी मैमल प्राणी है। क्या है? स्तनधारी है, ना कि ये आ, समुद्री प्राणी। तो क्या है? स्तनधारी, जलीय प्राणी नहीं है, याद रखना। और ये मन्नार की खाड़ी के आसपास के क्षेत्रों में पाया जाता है, इंपॉर्टेंट है ये। कहाँ पाया जाता है? मन्नार की खाड़ी में। और ये भी पूछा जा सकता है कि ये शाकाहारी है या मांसाहारी, तो याद रखना ये शाकाहारी जीव होता है। ड्यूगोंग जो होता है शाकाहारी होता है, ना कि मांसाहारी। शाकाहारी याद रखना, ड्यूगोंग शाकाहारी होता है और समुद्री गाय के रूप में जाना जाता है ड्यूगोंग। और मन्नार की खाड़ी के आसपास के क्षेत्र में पाया जाता है। कहाँ पर? मन्नार की खाड़ी, जो पाक और भारत और चाइना, भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है, उससे नीचे मन्नार की खाड़ी, उससे नीचे क्या है? पाक की खाड़ी। अब देखो क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, यूएनईपी के तत्वाधान में हुए विभिन्न बहुपक्षीय पर्यावरण समझौतों के संबंध में असत्य असत्य युग्म का चयन करना है। यूएनईपी के तत्वाधान में देखो इसमें पहला है कन्वेंशन कब हुआ? Convention on long range transboundary air pollution यानी LRTAP, convention on long range transboundary air pollution कब हुआ था ये? तो याद रखना ये हुआ था कब? उन्नीस सौ उन्यासी में। तो एक का तो एक ही ठीक है। इसमें क्या मिलान करना है, क्या असत्य युग्म छांटना है? तो ये तो बिल्कुल ठीक है। दूसरा देखो इसमें कि convention for the protection the world culture and natural heritage, convention for the protection the world culture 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 and natural heritage, ये उन्नीस सौ बहत्तर से ही संबंधित है, ये भी ठीक है। Minamata convention, Minamata Minamata convention on mercury, तो पारे से होता है, याद रखना ये मिनीमाता जो रोग है किससे होता है? मरकरी यानी पारे से। तो ये कब हुआ था? ये हुआ था 2013 में, ना कि उन्नीस सौ बानवे में। कब? 2013 में हुआ था, यही गलत है इसका। और देखो UN convention to combat combat desertification, UN convention to combat desertification, ये देखो इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है ना, UN convention to combat desertification की, इसमें टू की जगह पर या तो फोर आ जाता है या फिर ऑन आ जाता है, तो टू लगाना है, याद रखना। UN UN convention to combat desertification. तो इस ये हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में। कब? उन्नीस सौ चौरानवे में, ये सही है।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, ई अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2022 के अंतर्गत निम्न में से कौन सा घटक शामिल नहीं है? ई अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2022 के अंतर्गत निम्न में से कौन सा घटक शामिल नहीं है? ई अपशिष्ट नियम 2022 के अंतर्गत निम्न में से क्या बैटरी अपशिष्ट, पैकेजिंग प्लास्टिक, रेडियो सक्रिय अपशिष्ट या सूक्ष्म उद्यम? क्वेश्चन नंबर तैंतीस। तो याद रखना ई अपशिष्ट प्रबंधन नियम जो 2022 के अंतर्गत हुआ था उसमें ये सभी शामिल नहीं है, ना तो बैटरी अपशिष्ट, ना पैकेजिंग अपशिष्ट, ना रेडियो सक्रिय अपशिष्ट, ना सूक्ष्म अपशिष्ट। याद रखना ऑप्शन डी सही है इसका, ऑप्शन डी। देखो इसके अलग अलग हैं, इसके बारे में सभी कुछ आपको बता देता हूँ कि ये अपशिष्ट प्रबंधन नियम जो है ये तो 2022 के अंतर्गत शामिल आया था और इस इसमें <clears throat> इन्हें शामिल नहीं किया गया था। और बता दूं कि बैटरी अपशिष्ट के बारे में कि बैटरी अपशिष्ट प्रबंधन जो नियम आया था ये अलग आया था, कब आया था इस वजह से शामिल नहीं किया गया था क्योंकि ये सभी अलग अलग आए थे। तो बैटरी अपशिष्ट प्रबंधन नियम बना था 2022 को, कब? 2022 को। और पैकेजिंग प्लास्टिक, पैकेजिंग प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम ये 2016 को बना था, कब? 2016 को। और सूक्ष्म उद्यम यानी एमएसएमई विकास अधिनियम ये 2006 को, कब? 2006 को। सूक्ष्म लघु और मध्यम उस हिसाब से समझ सकते हो। सूक्ष्म उद्यम यानी एमएसएमई विकास अधिनियम 2006 को। और रेडियो सक्रिय अपशिष्ट ये भी इम्पोर्टेंट है, यानी रेडियो रेडियो सक्रिय अपशिष्ट परमाणु परमाणु ऊर्जा अधिनियम के अंतर्गत ये उन्नीस सौ बासठ में, कब? उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। तो इस वजह से समझ सकते हो ये कोई भी शामिल नहीं है, जो ई अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2022 था उसमें कोई भी शामिल नहीं है ये। आगे देखते हैं अब कृषक प्रजा पार्टी जो बंगाल की एक महत्वपूर्ण राजनीतिक पार्टी थी, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? कृषक प्रजा पार्टी की स्थापना बंगाल में किसके द्वारा की गई थी बताओ। तो याद रखना इसके बारे में बता दूं, कृषक प्रजा पार्टी जो है इसकी स्थापना फजलुल हक ने की थी। किसने? फजलुल हक, फजलुल हक के द्वारा की गई थी। और यह पार्टी जो है मुस्लिम लीग के साथ मिलकर वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में बंगाल में बंगाल में जो यह पार्टी थी इसने उन्नीस सौ सैंतीस में मुस्लिम लीग के साथ मिलकर के सरकार बनाई थी। कब? उन्नीस सौ सैंतीस में सरकार बनाई थी। और इसकी स्थापना फजलुल हक ने की थी, कृषक प्रजा पार्टी की। भारत की प्रथम स्नातक महिला कौन थी जिसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन को संबोधित किया था?
देखो कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था कानपुर अधिवेशन 1925 में, उसमें सरोजिनी नायडू ने अध्यक्षता की थी। लेकिन क्वेश्चन में ये पूछा है कि प्रथम स्नातक महिला कौन थी जिसने राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन को संबोधित किया था। अच्छा क्वेश्चन है, तो याद रखना इनसे पहले 1890 में, कब? 1890 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। कहाँ में, कहाँ पर हुआ था? कलकत्ता में हुआ था। और यह कांग्रेस का कुल छठवां अधिवेशन था। कोलकाता में जो 1890 में हुआ था, यह छठा अधिवेशन था कांग्रेस का। और इसको कादम्बिनी गांगुली के द्वारा, कांगो इसके द्वारा कादम्बिनी गांगुली के द्वारा अधिवेशन को कलकत्ता में संबोधित किया गया था। और ये पहली स्नातक महिला थी भारत की। आगे देखो, निम्नलिखित में से किसने हिंदू ग्रंथ भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया? भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया? ये पूछ सकता है कोई भी कि हिंद ग्रंथ भगवत गीता आपने पढ़ा होगा, तो इसका अंग्रेजी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? अच्छा क्वेश्चन है, बताओ। तो बता दूं इसके बारे में, इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, चार्ल्स विल्किंस के द्वारा भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया गया था। और विल्किंस के बारे में बता दूं कि सत्रह सौ चौरासी में विल्किंस जो है सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स के द्वारा जो कलकत्ता में संस्था थी एक एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, एक इस संस्था का नाम था एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, इसकी स्थापना विलियम जोन्स के द्वारा की गई थी। और ये विलियम विल्किंस जो हैं उस संस्था से जुड़े हुए थे, याद रखना। और डेविड हेयर, ये भी प्रमुख व्यक्ति हैं। डेविड हेयर ने 1817 में राजा राम मोहन राय के सहयोग से हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। 1817 में की थी किसने? डेविड हेयर ने कलकत्ता में एक हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी और उसमें सहयोग किया था राजा राम मोहन राय ने। संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता अभिसमय को पक्षकारों का पंद्रहवां सम्मेलन यानी कोप फिफ्टीन के विषय में असत्य कथन बताना है। जो पंद्रहवां सम्मेलन हुआ था जैव विविधता से संबंधित यानी संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता अभिसमय को पक्षकारों का पंद्रहवां सम्मेलन हुआ था, इसे कोप फिफ्टीन भी कहा जा सकता है। इसके बारे में असत्य छांटना है आपको। एक सेकंड, देखो कोप पंद्रह की अध्यक्षता चीन ने की थी क्या?
तो याद रखना जो कोप पंद्रह हुआ था उसकी अध्यक्षता अध्यक्षता चीन के द्वारा की गई थी। कोप पंद्रह का आयोजन कनाडा में हुआ था। वैसे तो अध्यक्षता इसने चीन में की थी, लेकिन यह हुआ कनाडा में था, याद रखना, ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है अपने आप में। और तीसरा है ऑप्शन इसमें कोप पंद्रह का मुख्य उद्देश्य वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क को अपनाना था, यानी इसका जो उद्देश्य था ये बिल्कुल ठीक है। इसके बारे में बताऊं आपको, कोप पंद्रह का जो मुख्य उद्देश्य था ना वो वैश्विक जैव विविधता यानी फ्रेमवर्क, जैव वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क यानी जी वी एफ को अपनाना था। और इसमें ऑप्शन डी है वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क 2025 में समाप्त हो रहे आईची जैव विविधता लक्ष्यों का स्थान लेगा। ये गलत है क्योंकि 2020 में समाप्त हो रहे आईची जैव विविधता लक्ष्यों का स्थान लेगा, ना कि 2025 में। तो इसका यही जवाब है ऑप्शन डी, और यही पूछा है, जो गलत है वही बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित में से किस राज्य में वनों का प्रतिशत सबसे अधिक है? सबसे अधिक वृक्ष वन कहाँ पर हैं? तो याद रखना इसका सही जवाब है ऑप्शन सी मिजोरम। मिजोरम में जो है भारत का सबसे वो पहले नंबर पर राज्य है जिसमें सर्वाधिक वन प्रतिशत भारत में है। और इसमें कितने वन प्रतिशत पाए जाते हैं, वन जो है कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर हैं? तो याद रखना तकरीबन चौरासी पॉइंट तिरसठ परसेंट इसके क्षेत्र पर हैं वन। और दूसरे स्थान पर भी इसमें उसका पड़ोसी है, तकरीबन थोड़ी दूर है, उत्तर पूर्वी राज्य हैं ये, पड़ोसी तो नहीं कह सकते हैं। इसका क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल नहीं सॉरी, इसका प्रतिशत है वनों का उन्यासी पॉइंट तैंतीस परसेंट के करीब, काफ़ी है। और देखो हरियाणा का तो काफ़ी कम है, और उससे भी हरियाणा थोड़ा उससे ज़्यादा यूपी का है, यूपी का भी वैसे कम है, अब तो योजनाएं चलाई जा रही हैं तो तकरीबन नौ दस परसेंट के करीब पहुंच गया है यूपी का, नहीं तो पाँच छः के करीब था। ठीक है, आगे देखो प्लेसर निक्षेप में किस प्रकार के खनिज प्राप्त होते हैं? प्लेसर निक्षेप में, प्लेसर निक्षेप में तो याद रखना प्लेसर निक्षेप में जो है जल द्वारा अघर्षित प्रकार के खनिज प्राप्त होते हैं, अघर्षित प्रकार के। आगे देखो प्रायद्वीपीय शैल क्रम के साथ राजस्थान में अनेक अलोल अलोह खनिज पाए जाते हैं। प्रायद्वीपीय शैल क्रम के साथ राजस्थान में अनेक अलोह खनिज पाए जाते हैं। पहला स्टेटमेंट है, इसमें आपको फिर बाद में सही कथन छांटना है। क्या प्रायद्वीपीय शैल क्रम के साथ राजस्थान में अनेक अलोह खनिज पाए जाते हैं क्या? क्वेश्चन नंबर चालीस में। और दूसरा है इसमें उत्तरी भारत के विस्तृत जलोढ़ मैदान आर्थिक महत्व के खनिजों से बेहीन है।
जो उत्तर का जो विस्तृत जलोढ़ मैदान है ना, वो बिल्कुल सही है इसका ये स्टेटमेंट, उसमें खनिज नहीं पाए जाते हैं क्योंकि ये नवीनतम है। और जो हिमालय पर्वत है या कह सकते हो जो जहाँ से नदियाँ आती हैं उनके द्वारा निर्मित है, यानी अपरदन से जो अपने साथ अवसाद लेकर के आती हैं, तो ये अभी न-, नया बना है। और जो प्रायद्वीपीय भारत है वो ज्वालामुखी क्रियाओं से निर्मित है, काफ़ी पुराना है, तो ऐसे समझ सकते हो जो। और उसमें बेसाल्ट, आग्नेय वगैरह सभी चट्टानें पाई जाती हैं, ग्रेनाइट वगैरह, तो कह सकते हो कि ये जो चट्टानें हैं, अ, राजस्थान में अनेक अलौह खनिज पाए जाते हैं। राजस्थान में भी आपने देखा होगा अरावली पर्वतमाला है और प्रायद्वीपीय भारत, ये सभी जगह खनिजों के भंडार हैं, लेकिन ये उत्तर भारत जो है इसमें नहीं पाए जाते हैं। तो इसमें ये दोनों ही सही हैं, ठीक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। अब देखो पहला कथन है और फिर कारण है। कथन देखो इसमें कृषि तथा उद्योग एक दूसरे से पृथक हैं क्या? कृषि तथा उद्योग एक दूसरे से पृथक हैं। और कारण है इसमें कृषि पर आधारित उद्योगों ने कृषि पैदावार बढ़ोतरी को प्रोत्साहित किया है। अब ये बताना है कौन सा सही है, दोनों सही हैं, व्याख्या करते हैं या नहीं करते हैं, या कोई सही नहीं है। देखो इसमें पहला जो स्टेटमेंट है बिल्कुल बेहुदा है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपको पता होगा कृषि और जो उद्योग हैं एक दूसरे के पूरक हैं। आप इसे ऐसे समझ सकते हो कि भारत में जो कृषि पर आधारित उद्योग हैं ना, उन्होंने किस कृषि पैदावार की कृषि पैदावार को प्रोत्साहित किया है, क्योंकि ये जो उद्योग हैं कच्चे माल के लिए कृषि पर निर्भर हैं। ठीक है, कच्चे माल के लिए सभी उद्योग कृषि पर निर्भर हैं तथा इनके द्वारा जो निर्मित उत्पाद होते हैं <clears throat> जैसे सिंचाई के लिए पंप, उर्वरक, कीटनाशक दवाएं, प्लास्टिक पाइप, मशीनें आदि, ये सभी किसान आदि पर सभी पर किसान निर्भर है। ठीक है, तो ऐसे समझ सकते हो कि कृषि और उद्योग एक दूसरे के पूरक हैं, ना कि ये पृथक हैं एक दूसरे से। और कृषि पर आधारित उद्योगों ने कृषि पैदावार बढ़ोतरी को प्रोत्साहित किया है, तो ये सही है। पहला गलत है, दूसरा सही है, यानी कथन गलत है और कारण सही है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका। भारत के छोटा नागपुर पठारी क्षेत्र में लोहा तथा इस्पात उद्योग संकेंद्रित होने के कारणों में शामिल नहीं है। भारत के छोटा नागपुर पठारी क्षेत्र में लोहा तथा इस्पात उद्योग संकेंद्रित होने के कारणों में शामिल नहीं है। लोह अयस्क की उच्च लागत की वजह से, उच्च कोटि के कच्चे माल की निकटता, सस्ते श्रमिक, स्थानीय बाजार में मौक की विशाल संभाव्यता। जो छोटा नागपुर का पठारी क्षेत्र है उसमें लोहा तथा इस्पात उद्योग संकेंद्रित होने के कारणों में शामिल नहीं है। तो याद रखना लोह अयस्क की उच्च लागत ये शामिल नहीं है, क्योंकि वहाँ तो लोहा ही लोहा है, तो लागत कहाँ से ज़्यादा आएगी।
ठीक है, और वहाँ पर ये उद्योग जो है लोहा और इस्पात का ही प्रमुख उद्योग है, तो यही गलत है इसका। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, भारत के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का तीन प्रतिशत है। दूसरा है इसमें भारत की उत्तर पूर्वी सीमा पर भ्रंशोत पर्वत अवस्थित है। तो इसमें सही पूछा है, सही बताना है कौन सा है। देखो पहला जो ये पहला जो कथन है यानी पहला जो स्टेटमेंट है इसमें भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का तीन प्रतिशत नहीं है, तो कितना है? दो पॉइंट चार प्रतिशत है। दो पॉइंट चार प्रतिशत है भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का। लेकिन एक याद करने योग्य बात है कि क्षेत्रफल तो दो पॉइंट चार है विश्व का, लेकिन जनसंख्या भारत में तकरीबन सत्रह पॉइंट पाँच छः यानी साढ़े सत्रह परसेंट जनसंख्या विश्व की भारत में रहती है। और भारत का क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। और देखो दूसरा स्टेटमेंट है, भारत की उत्तर पूर्वी सीमा पर भ्रंशोत पर्वत अवस्थित है क्या? नहीं, ये गलत है, क्योंकि भारत के उत्तर पश्चिम, उत्तर तथा उत्तर पूर्वी सीमा पर नवीनतम बलित पर्वत हैं, यानी नवीनतम बलित पर्वत का उदाहरण है हिमालय पर्वत, ना कि भ्रंशोत पर्वत। ठीक है, तो ये गलत है। तो इसका सही जवाब है ना तो एक और ना दो, कोई सा भी सही नहीं है इसमें। निम्न में से हिमालय की लंबाई कितनी है? हिमालय की लंबाई तो आपको पता होगा तकरीबन चौबीस सौ पच्चीस सौ किलोमीटर लंबा है हिमालय पर्वत। कितना? चौबीस सौ किलोमीटर ऑप्शन के अकॉर्डिंग। और चौड़ाई का भी पूछा जा सकता है, अलग अलग बता दूं आपको। देखो लंबाई तो चौबीस सौ किलोमीटर है इसकी, चौड़ाई कश्मीर में तो इसकी चार सौ किलोमीटर है, अरुणाचल प्रदेश में एक सौ पचास किलोमीटर है। यानी चौड़ाई समान नहीं है, कहीं पर कम है कहीं पर ज़्यादा है। क्योंकि अरुणाचल प्रदेश की तरफ कम क्यों है? क्योंकि उस साइड में संपीड़ित जो बल है ना वो अधिक है, जिस वजह से उसका आकार कम है लेकिन ऊंचाई अधिक है। जिस साइड में बल ज़्यादा लगेगा तो उसका आकार तो कम होगा ही, क्योंकि दोनों साइड से ये समझ लो किसी वस्तु को आप दबाओ तो वो पिचकेगी और उसका आकार छोटा होगा, और आकार छोटा होगा जब पिचकेगी तो उसकी जो वो फिर बाहर को निकलने की कोशिश करेगी, तो उसी हिसाब से समझ सकते हो कि इसी वजह से ऊंचा है वहाँ पर हिमालय। अब देखो आगे है ये क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, एक नदी तंत्र का जिस क्षेत्र में जल प्रवाहित होता है उसे एक अपवाह द्रोणी कहते हैं क्या? दूसरा है इसमें कोई भी ऊंचा क्षेत्र जब दो पड़ोसी अपवाह द्रोणियों को एक दूसरे से अलग करता है जल विभाजक कहलाता है।
कोई भी ऊंचा क्षेत्र जब दो पड़ोसी अपवाह द्रोणियों को एक दूसरे से अलग करता है जल विभाजक कहलाता है। और एक नदी तंत्र का जिस क्षेत्र में जल प्रवाहित होता है उसे अपवाह द्रोणी कहते हैं क्या? तो देखो ये दोनों ही बिल्कुल ठीक हैं, ये जो स्टेटमेंट है दोनों ही बिल्कुल ठीक हैं, याद रखना। ऑप्शन सी सही है। संयुक्त वन प्रबंधन की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? संयुक्त वन प्रबंधन की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? छियालीस। तो संयुक्त वन प्रबंधन की शुरुआत कब हुई थी? 1988 में हुई थी। कब? 1988 में हुई थी। आगे देखो, एक परमाणु रिएक्टर में नियंत्रण रॉड यानी कैडमियम का क्या कार्य होता है? परमाणु रिएक्टर जो है उसमें कैडमियम का प्रयोग होता है और इसका कार्य क्या होता है? क्या इसका कार्य न्यूट्रॉन की ऊर्जा को कम करती है ताकि उन्हें आगे विखंडित प्रक्रिया के लिए उपयोग किया जा सके? क्या चेन रिएक्शन के लिए आवश्यक न्यूट्रॉन उत्पन्न करती है? क्या चेन रिएक्शन को नियंत्रित करने के लिए अतिरिक्त न्यूट्रॉन को अवशोषित करती है? विखंडन प्रक्रिया के दौरान उत्पन्न अत्यधिक ऊष्मा को अवशोषित करती है और इस प्रकार तापमान में अधिक वृद्धि को रोकती है। तो बताओ परमाणु रिएक्टर में नियंत्रण, नियंत्रण रॉड कैडमियम का क्या कार्य होता है? तो इसके बारे में बता दूं, इसका ऑप्शन सी सही है। यह चेन रिएक्शन को नियंत्रित करने के लिए अतिरिक्त न्यूट्रॉन को अवशोषित करती है। यानी परमाणु रिएक्टर में जो कैडमियम जो होता है इसका जो कार्य होता है ना, चेन रिएक्शन को नियंत्रित करने के लिए अतिरिक्त न्यूट्रॉन को अवशोषित करना होता है। आगे देखो, सामाजिक त्योहार नुआखाई भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? नुआखाई याद रखना ये एक कृषि त्योहार है, प्रमुख कृषि त्योहार है। और ये कहाँ मनाया जाता है? ओडिशा में मनाया जाता है। और ये नुआखाई मौसम के नए चावल का स्वागत करने के लिए मनाया जाता है। जो नया नया चावल जो आता है ना उसका स्वागत करने के लिए मनाया जाता है। और कहाँ मनाया जाता है? ओडिशा में मनाया जाता है। ये भी इम्पोर्टेंट है। और यह भाद्रपद या भद्रा या फिर ऐसे समझ सकते हो अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से कि अगस्त सितंबर महीने के चंद्र पखवाड़े के पंचमी तिथि यानी पांचवें तिथि को मनाया जाता है। और नुआखाई का अर्थ भी पूछा जा सकता है, नए खाने से होता है। नुआखाई का अर्थ क्या होता है? नया खाना। कौन सा देश प्रत्येक वर्ष विश्व का सबसे बड़ा बर्फ त्योहार आयोजित करता है? किस देश में दुनिया का सबसे बड़ा बर्फ त्योहार आयोजित किया जाता है? बर्फ का त्योहार तो याद रखना ये चीन में मनाया जाता है हर साल, बर्फ का सबसे बड़ा त्योहार। महात्मा गांधी सेतु स्थित है कहाँ है महात्मा गांधी सेतु?
और याद रखना ये भारत का सबसे लंबा पुल भी है और बिहार राज्य के पटना जिले में स्थित है। कहाँ? पटना में, और ये बिहार में पड़ता है। निम्नलिखित में से किस या किन गेटों को यूनिवर्सल गेट कहा जाता है? यूनिवर्सल गेट किस गेट को कहा जाता है? कंप्यूटर का क्वेश्चन है, बताओ। तो याद रखना नैंड गेट और नोर गेट को कहा जाता है, एन ए एन डी और एन ओ आर गेट को कहा जाता है यूनिवर्सल गेट। आगे देखो, पौधों की वृद्धि मापन के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? पौधों की वृद्धि को मापने के लिए, पौधों की वृद्धि मापने के लिए देखो पेरिस्कोप होता है, इसका प्रयोग क्या होता है? याद रखना समुद्र के भीतर से पानी के ऊपर देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग होता है। और फैदोमीटर भी पूछ सकता है आप, देखो पैरोमीटर है और फैदोमीटर, फैदोमीटर का तो समुद्र की गहराई के लिए होता है प्रयोग, लेकिन पनडुब्बी में से ऊपर की तरफ देखने के लिए पेरिस्कोप का प्रयोग होता है। किसका? पेरिस्कोप का। अच्छा क्वेश्चन है। और फिर ये आपके सामने है, इसमें कोलोरीमीटर, कोलोरीमीटर का उपयोग किसमें होता है? तो रंगों की तीव्रता मापने के लिए कोलोरीमीटर का होता है। कैरेटोमीटर का, कैरोटोमीटर का ये कैरेट में देखा होगा आपने सोने के बारे में जब बातचीत होती है, कितने कर, कैरेट का सोना होता है, शुद्ध सोना कितने का, 24 का, 28 का, 24 का, 18 का, 20 का, कितने का होता है। तो याद रखना 24 कैरेट सोना शुद्धतम होता है। और ये देखो कैरेटोमीटर का उपयोग किया जाता है सोने की शुद्धता के लिए। और कैस्कोग्राफ का, कैस्कोग्राफ का प्रयोग होता है, यही आंसर है पौधों की वृद्धि मापन के लिए। किसका? पौधों की वृद्धि मापने के लिए। कथन है रोपड़ कृषि के विकास में उद्योग व बाजार का महत्वपूर्ण योगदान है। रोपड़ कृषि के विकास में उद्योग व बाजार का। और रोपड़ कृषि में उत्पादन बिक्री के लिए होता है। रोपड़ कृषि में उत्पादन बिक्री के लिए होता है क्या? बताओ कौन सा सही है? क्या व्याख्या भी करता है? रोपड़ कृषि में उत्पादन बिक्री के लिए होता है और रोपण कृषि के विकास में उद्योग व बाजार का महत्वपूर्ण स्थान है। तो देखो ये बिल्कुल दोनों ही सही हैं और व्याख्या भी करता है, जो कारण है ना सही व्याख्या करता है, क्योंकि रोपड़ कृषि में उत्पादन जो होता है बिक्री के लिए होता है और बिक्री कहाँ पर होगी? बाजार में। कहाँ होगी? बाजार में होगी। जहाँ उद्योग धंधे होंगे तो रोपड़ कृषि के विकास में उद्योग और बाजार का महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो इसका ऑप्शन यही ठीक है। आगे देखो निम्नलिखित में कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है। लोह अयस्क खनन खनन केंद्र है कौन से देश में दिया, सभी देशों में दिए हुए हैं, तो देश में जो खनन केंद्र है वो सुमेलित नहीं है इसमें। क्या रूस में मैग्नीटोगोर्स्क है? मैग्नीटोगोर्स्क क्या ये रूस में पड़ता है? तो ये तो बिल्कुल ठीक है। इस तरह के नाम अधिकतर देखे होंगे आपने, रूस में ही मिलते हैं। क्या फ्रांस में नॉर्मंडी है?
तो ये भी ठीक है, फ्रांस में ही पड़ता है ये नॉर्मंडी। स्वीडन में किरूना है क्या? किरूना भी स्वीडन में पड़ता है। यूक्रेन में कुजबास है क्या? तो याद रखना कुजबास जो क्षेत्र है ये रूस का ही है, ना कि यूक्रेन का। ये यही आंसर है इसका, ऑप्शन डी। जुलाई, जून जुलाई 2023 में आयोजित किए जा रहे एकता अभ्यास है ये 2023 का, किस देश से संबंधित है? यानी भारत और किस देश के बीच किया जाता है एकता अभ्यास? बताओ, एकता अभ्यास 2023 में भारत और किस देश के बीच किया गया है? तो याद रखना भारत और मालदीव के बीच किया जाता है एकता अभ्यास। एकुबेरन भी भारत और मालदीव के बीच होता है। जुलाई 2023 में जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 के अनुसार भारत का कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 के अनुसार भारत का कौन सा राज्य शीर्ष पर है? क्वेश्चन नंबर 26 में। तो इसमें सही जवाब है ऑप्शन ए तमिलनाडु जो है निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 में पहले स्थान पर है। कौन सा? तमिलनाडु। दूसरे पर महाराष्ट्र, तीसरे पर कर्नाटक है, याद रखना। और पहाड़ी राज्यों के प्रदर्शन में भी पूछा जा सकता है, पहाड़ियों में उत्तराखंड पहले पर, हिमाचल दूसरे पर। और भूमि से घिरे राज्यों का प्रदर्शन पूछा जाए तो इसमें हरियाणा पहले पर है। यानी देखो तमिलनाडु तो ये दक्षिण में हो गया और उत्तर में यानी पहाड़ी राज्यों में उत्तराखंड हो गया, और भूमि से घिरे राज्यों में हरियाणा है पहले पर, और केंद्र शासित में गोवा है पहले पर। ठीक है, याद रखना इन्हें। जुलाई 2023 में किस राज्य ने वन टैप वन ट्री अभियान लॉन्च किया? वन टैप वन ट्री अभियान, ये इंपॉर्टेंट है। वन टैप वन ट्री अभियान किस राज्य ने लॉन्च किया? क्वेश्चन नंबर सत्तावन। तो याद रखना इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश ने वन टैप वन ट्री अभियान लॉन्च किया है। देखो अच्छे क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर भी करें वीडियो को, और मेरे साथ एंड तक देखते रहें। और अगर मेरी वीडियो, मेरी स्पीड स्लो लगे तो तेज़ भी कर, कर करके देख सकते हो, और तेज़ लगे तो स्लो भी, ठीक है। तेज़ कर लोगे तो आपका टाइम ही बचेगा। देखो अभी ये इस सूची दी हुई है आपके सामने, इसमें आपको मिलान ही करना है कि कील नहर है किस किस को जोड़ती है, सू नहर भी, पनामा और स्वेज नहर। देखो स्टार्टिंग एंड से करो करनी। स्वेज नहर के बारे में तो आपने काफ़ी पढ़ा होगा। स्वेज नहर किस किस को जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है, जो चार का एक हो जाएगा। पनामा, पनामा देखी होगी आपने, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के बीच में है, ठीक है। तो किसको जोड़ती है? दोनों साइड में अमेरिका के क्या है, एक साइड में प्रशांत है, एक साइड में अटलांटिक है। तो पनामा तो अटलांटिक महासागर और प्रशांत को ही जोड़ेगी, तीन का हो जाएगा तीन। और सू नहर किसको जोड़ती है? ये भी इंपॉर्टेंट है, सू नहर। तो याद रखना सू नहर किसको जोड़ती है? सुपीरियर झील और हुरन झील को जोड़ती है। आपने पढ़ी होंगी जो अमेरिका, उत्तरी अमेरिका में है, द ग्रेट लेक के बारे में पढ़ा होगा। पांच, पांच जो झीलें हैं, सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरॉन, एरी और ओंटारियो, ये आपने पढ़ी होंगी अच्छे से, उनके बारे में समझ लेना। सुपीरियर मीठे पानी की दुनिया की सबसे बड़ी है, विश्व में देखा जाए तो दूसरे नंबर की झील है। और खारे पानी की सबसे बड़ी विश्व की और ओवरऑल देखा जाए तो सबसे बड़ी है कैस्पियन सागर। तीसरे नंबर पर है विक्टोरिया झील जो अफ्रीका महाद्वीप में पड़ती है, जहाँ से वाइट नील का उद्गम होता है और इथोपिया से होता है ब्लू नील का। आगे चल के वो संयुक्त धारा भूमध्य सागर में गिरती है गिरती है और ब्लू नील पर ही असवान बांध स्थित है, याद रखना। देखो सू नहर किसको जोड़ती है? सू नहर जोड़ती है सुपीरियर झील और हुरन को, और कील नहर, कील नहर एल्ब ज्वारनद मुख यानी एस्चुरी व बाल्टिक सागर को जोड़ती है। ठीक है, तो बी का हो जाएगा चार और ए का हो जाएगा दो, दो चार तीन एक देख लेना, दो चार तीन एक, तो ऑप्शन ए ही सही है इसका। आगे देखो निम्न में कौन सा बड़ा पठार है, सबसे बड़ा पठार ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताओ। देखो वैसे तो पामीरा तिब्बत का पठार है, विश्व का सबसे बड़ा आपने पढ़ा होगा, लेकिन इसमें पूछा है कि सबसे बड़ा पठार कौन सा है ऑप्शन में, तो याद रखना इसमें सबसे बड़ा पठार है कोलोराडो का पठार। कोलोराडो का पठार आपने पढ़ा होगा अमेरिका में, कोलोराडो नदी भी बहती है अमेरिका से होकर के। और इसका क्षेत्रफल बता दूं, इसका क्षेत्रफल भी काफ़ी है, तीन लाख छियासी हज़ार दो सौ बयालीस किलोमीटर है, तीन लाख छियासी हज़ार दो सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर तकरीबन। कैस्पियन सागर जो झील है उसके बराबर ही है, थोड़ा ही ज़्यादा है उससे, ठीक है। और जबकि ये जो कोलंबिया का पठार है ये भी इम्पोर्टेंट है, कोलंबिया का पठार का भी क्षेत्रफल है एक लाख सत्तर हज़ार वर्ग किलोमीटर। और कोलोराडो पठार थे मैंने बताया था आपको, मैंने बताया था अभी कोलोराडो पठार से कोलोराडो नदी भी निकलती है, ठीक है। और जिस पर विश्व प्रसिद्ध ग्रैंड कैनियन अवस्थित है, क्या है विश्व प्रसिद्ध है ग्रैंड कैनियन, कोलोराडो पर ही है। निम्न देशों में कौन अंतर्महाद्वीपीय है? लाओस, टर्की, जॉर्जिया, ट्यूनीसिया, यानी समुद्र से सीमा नहीं लगती है, महाद्वीप के अंतर्गत ही है, उसके चारों तरफ स्थल है। बताओ अंतर्महाद्वीपीय। लाओस, लाओस तो बिल्कुल है, आपने पढ़ा होगा, स्थल अवरुद्ध देश है। क्या पूछा है इसमें, सही उत्तर का चयन करना है। कौन अंतर महाद्वीपीय है? सॉरी मैं इसका थोड़ा अर्थ जो है ना गलत निकाल गया, मैंने स्थल अवरुद्ध देख लिया, इसको शब्द को देखो अंतर महाद्वीपीय, अंतर, अंतरा कहते हैं एक ही या देश के अंतरा, अंतरा और अंतर में लग जाए ना वर्ड में, अंतरा और अंतर, अंतर से समझो ये यानी एक से अधिक महाद्वीपों के मध्य, और अंतरा लग जाए, अंतरा एक ही के अंतर्गत, अंतरा लगेगा एक देश के लिए। अगर राज्यों में बात हो तो जैसे देखा होगा आपने नदियों के बारे में, अंतराराज्यीय या अंतर्राज्यीय विवाद, जो नदियों के विवाद होते हैं ना, अंतराराज्यीय विवाद और अंतर्राज्यीय विवाद। अंतरा तो एक ही देश के लिए या राज्य के लिए, और अंतर महाद्वीपीय या राज्यीय या देशीय तो वो एक से अधिक के लिए, ठीक है। तो देखो लाओस तो एक ही महाद्वीप में पड़ता है ना, ये दो महाद्वीप के अंतर्गत तो नहीं आता है, तो लाओ लाओस तो होगा नहीं, पहले मैंने स्थल अवरोध समझ लिया था, ठीक है। और जॉर्जिया, जॉर्जिया तो इसके जॉर्जिया के बारे में बता दूं, जॉर्जिया जो पड़ता है यूरोप और एशिया दोनों महाद्वीप में पड़ता है। और टर्की, टर्की भी इसी तरह से पड़ता है। लेकिन ये ट्यूनीसिया जो है, ट्यूनीसिया के बारे में बता दूं, ट्यूनीसिया नहीं पड़ता है। और ट्यूनीसिया कहाँ है? ट्यूनीसिया अफ्रीका महाद्वीप में है, जिसकी राजधानी है ट्यूनिस, ठीक है। तो याद रखना इसका सही जवाब हो जाएगा दो और तीन, इसका ऑप्शन भी सही है बिल्कुल, ठीक है। तो यही पूछा है इसमें।